सो हेलो एवरीवन, आज से हम लोग शुरू करने वाले हैं हमारा Foundation course का वन शॉट लेक्चर्स के सीरीज़, ठीक है। तो बेसिकली आज हम लोग फर्स्ट चैप्टर लेने वाले हैं Overview of indian society। इस चैप्टर को पूरे की पूरा आज हम लोग ख़त्म कर देंगे एक ही लेक्चर के अंदर। वैसे तो हमने इसके बारे में डिटेल में इस चैप्टर के लेक्चर्स बनाए ऑलरेडी, बट काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बना है, बट एक ही लेक्चर के अंदर पूरा हम उसे कवर करने की कोशिश करेंगे। ऊपर ऊपर से रिवीजन जैसा हम शॉर्ट शॉर्ट में जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट जाएंगे, ठीक है। बट अगर आप डीप में जाना चाहते हो तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, आप डीप में जितने भी लेक्चर्स हैं उन्हें पढ़ सकते हो, बट आपके पास टाइम कम है इसलिए हम वन शॉट में ही सारी चीज़ें समझेंगे। तो आज के एक लेक्चर के अंदर आपको सारी चीज़ें मिलने वाली है। फर्स्ट चैप्टर में क्या क्या चीज़ें हैं Overview of indian society के अंदर। अगर आपने ये चैप्टर पहले नहीं पढ़ा है और अगर आप डायरेक्टली ये लेक्चर देख रहे हो तो भी आप चलेगा, आपको डायरेक्टली आप पेपर में जाकर लिख सकते हो, क्योंकि हम मैं इतना तो आपको समझा ही दूंगा, ठीक है। तो ध्यान से देखना, लेक्चर काफ़ी ज़्यादा लंबा हो सकता है, तो हो सके तो हाफ हाफ करके देख सकते हो लेक्चर को, आधा लेक्चर अभी देख सकते हो, आधा मूड बनने के बाद देख सकते हो। तो ज़रूरी नहीं कि पूरा लेक्चर एक साथ देखो, बट इसको ज़्यादा टुकड़ों में मत बांट देना, नहीं तो आपको कुछ चीज़ें याद रहेगी फिर कुछ चीज़ें आप भूल जाओगे, इसलिए आधा आधा आप करके देख सकते हो लेक्चर को, ठीक है। सो देखो, Overview of indian society का मतलब क्या है, तो बेसिकली इसका मतलब ये है कि हमारा जो इंडिया है इसको हम ओवरव्यू लेने वाले हैं कि हमारे कंट्री के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं और ये किस तरह से बाकी देशों से अलग है, ठीक है। तो देखो, सबसे पहला पॉइंट में बताया गया है कि देखो इंडिया जो है वो एक मल्टीकल्चरल सोसाइटी है, मतलब India as a multicultural society मतलब क्या कि देखो हमारे इंडिया के अंदर कल्चर जो है काफ़ी ज़्यादा ही मिक्स है। अब कल्चर के अंदर देखो काफ़ी सारी चीज़ें आती है, जैसे उसके अंदर आपका रिलीजन भी आता है, उसके अंदर आपका बेसिकली आप किस तरह के कपड़े पहनते हो, आप किस तरह की भाषा बोलते हो, क्या खान पान है, मतलब सारी चीज़ें आती है कल्चर के अंदर, ठीक है। अब जैसे एक मान लो शहर का लड़का है, तो शहर का लड़का जो है वो कपड़ा अलग डिजाइन से पहनता है, वहाँ पर खाता अलग चीज़ है, वहाँ पर भाषा का अलग इस्तेमाल करता है। और गाँव में मान लो बिहार का लड़का है, गाँव का कोई लड़का है, तो वो अलग डिजाइन में रहता है, तो इसको कल्चर का डिफरेंस बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से देखोगे तो हमारे इंडिया के अंदर कल्चर का काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। जैसे अगर मान लो कि अगर आप किसी एक एरिया में चले जाते हो महाराष्ट्र में या फिर मुंबई में किसी एक एरिया में चले जाते हो जहाँ पर ज़्यादा मुस्लिम है, तो वहाँ पर लड़कियाँ जो है आपको दिखेगी बुर्का पहनते घूम रही रहेगी। वहीं पे मुंबई में ही किसी और जगह चले जाओगे तो लड़कियाँ हाफ हाफ पैंट पहन के घूम रही रहेगी। वहीं पे मुंबई में ही आपको किसी और जगह पे दिख जाएगा जहाँ पर लड़कियाँ साड़ी पहनती दिखेगी। तो मतलब क्या है, एक ही जगह पर आपको अलग अलग कल्चर्स के लोग दिख जाते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर बताया गया है कि मतलब इंडिया जो है वो मल्टीकल्चरल सोसाइटी है। तो देखो क्योंकि हमारा इंडिया के अंदर इतनी ज़्यादा मतलब कल्चर्स है, तो इसलिए हम इसे प्लुरलिस्टिक नेचर की भी कहते हैं कि मतलब हमारा जो इंडिया है वो प्लुरलिस्टिक नेचर की सोसाइटी है, कि मतलब यहाँ पर एक से ज़्यादा मतलब बेसिकली कह सकते हैं कि एथनिक ग्रुप्स होते हैं या फिर बोल सकते हो कल्चर्स है, एक से ज़्यादा कल्चर्स है, ठीक है।
अब देखो यहाँ पर कुछ मेन कैरेक्टरिस्टिक्स बताए गए हैं हमारे इंडियन कल्चर के, मतलब कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है जो हमारे कल्चर के अंदर दिखते हैं, हमारे इंडियन कल्चर के अंदर। अब देखो क्या क्या कल्चर्स दिखते हैं, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स दिखते हैं। तो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक ये दिखता है हमारे इंडिया के अंदर कि हमारे इंडिया के अंदर मल्टीलिंगुअल है, मतलब क्या एक से ज़्यादा भाषाओं का इस्तेमाल किया जाता है। मतलब महाराष्ट्र में जाओगे तो लोग मराठी में बात करते हैं, लोग तेलुगु में भी बात करते हैं, लोग तमिल में भी बात करते हैं, लोग इंग्लिश में भी बात करते हैं, हिंदी में भी बात करते हैं। तो देखो काफ़ी सारे भाषाओं का इस्तेमाल करता है। अमेरिका में जाओगे तो वहाँ पर मोस्टली आपको दिखेगा इंग्लिश में ही बात करते हुए भी दिखेगा, आपको एक भी ऐसा इंटरव्यू नहीं मिलेगा या फिर कोई ब्रॉडकास्ट नहीं मिलेगा जो कोई हिंदी या फिर मराठी, मतलब दूसरे कोई भाषा में हो, उर्दू उर्दू में आपको एक दिखेगा कि हाँ सब इंग्लिश में ही बात कर रहे हो उधर। तो वहाँ पर देखो तो उतनी ज़्यादा मल्टीलिंगुअल नहीं, मतलब एक से ज़्यादा भाषाओं का इस्तेमाल नहीं करते उन लोग। बट क्योंकि हमारा इंडिया है तो इंडिया के अंदर एक से ज़्यादा भाषाओं का इस्तेमाल करता किया जाता है। और एस्टिमेट से पता चला है कि हमारे इंडिया के अंदर टोटल एक हज़ार छः सौ फिफ्टी टू लैंग्वेजेस है, इतनी लैंग्वेजेस है और इनके डायलेक्ट्स भी मिलाकर है। डायलेक्ट का मतलब होता है जैसे अब हिंदी है तो हिंदी में कैसे टपोरी लैंग्वेज भी होता है, अब काय को जा रहा है, तो ये रहता है ना टपोरी लैंग्वेज, तो वो सब मिला मिलाकर हमारे इंडिया के अंदर एक हज़ार छः सौ फिफ्टी टू लैंग्वेजेस है। अब इतनी सारी लैंग्वेजेस है हमारे इंडिया के अंदर, जिसमें से हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने बाईस जो लैंग्वेजेस है उनको ऑफिशियल करार दी है कि मतलब ये बाईस लैंग्वेज जो है वो ऑफिशियल है, बाकी सब जो है वो मतलब एरे गहरे मतलब इधर उधर फालतू लैंग्वेजेस है। बाईस को उसने ज़्यादा मतलब थोड़ा बोल सकते हैं अहमियत दी है कि हाँ भाई ये जो बाईस लैंग्वेज है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिसमें मराठी आता है, उर्दू आता है, संस्कृत आता है, ये सारी लैंग्वेजेस आती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आगे भी कुछ चीज़ें बताई गई है कि देखो हमारे कंट्री के अंदर अगर इंग्लिश की बात करो कि कितने परसेंट लोग जो है वो इंग्लिश में बोलते हैं, मतलब किनको इंग्लिश आती है, तो आपको जान के हैरानी होगी, आपको इंग्लिश आती है बट दो हज़ार ग्यारह के सेंसस से पता चला था कि देखो हमारे कंट्री के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो से तीन परसेंट लोग हैं जो इंग्लिश फराटेदार बोल सकते हैं, मतलब अमेरिका वाले इंग्लिश बोल सकते हैं, और सात से आठ परसेंट लोग जो है वो इंग्लिश को अच्छे तरीके से सिर्फ समझ सकते हैं या फिर टूटी फूटी इंग्लिश बोल सकते हैं, hello my name is Rahul, जो भी नाम है वो सब बोल सकते हैं, मतलब ऐसे टूटी फूटी इंग्लिश फ़कीर जैसे, मतलब ऐसे इंग्लिश बोल सकते हैं, मतलब फराटेदार अमेरिका जैसे इंग्लिश नहीं बोल सकते। तो ऐसे सात से आठ ही परसेंट लोग एक टोटल देखोगे जो भी टोटल पॉपुलेशन है उसमें से, ठीक है। तो ये सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक है मल्टीलिंगुअल है। दूसरा दूसरा कैरेक्टरिस्टिक ये रहता है कि मल्टी रिलीजन की एक से ज़्यादा धर्म है हमारे में, जैसे हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, सिखाई है, बुद्ध है, बुद्धिज़्म है, तो मतलब ऐसे अलग अलग धर्म है जो लोग फॉलो करते हैं। कुछ लोग हिंदुइज्म को फॉलो करते हैं जिन्हें हम हिंदू बोलते हैं, जो इस इस्लाम को फॉलो करते हैं उसे हम मुस्लिम बोलते हैं। तो ऐसे अलग अलग लोग हैं जो मतलब अलग अलग रिलीजन्स को फॉलो करते हैं, तो मल्टी रिलीजन्स भी है हमारे कंट्री के अंदर। उसके बाद कास्ट सिस्टम भी है कि मतलब क्या कि देखो हमारे कंट्री के अंदर ही देखोगे और बेसिकली कास्ट सिस्टम देखोगे तो ये ज़्यादातर आपको हिंदुइज्म के अंदर ही दिखेगा, मतलब जो हिंदू लोग होते हैं, क्योंकि मैं भी हिंदू ही हूँ वैसे तो, तो देखो जो हिंदुइज्म में क्या होता है कि लोग जो होते हैं वो अपने आप को काफ़ी ज़्यादा ही टुकड़ों में बांट देते हैं। अगर एस्टिमेट निकालोगे तो देखो बेसिकली जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसने 1950 में एक लिस्ट दिया था कि जिसमें पता चला कि टोटल हमारे इंडिया के अंदर 1108 कास्ट है, इतनी सारी कास्ट है सिर्फ हिंदू के अंदर, ठीक है। और बाकी देखोगे धर्म में उतना सारा ये नहीं रहता बंटवारा, क्योंकि देखो आप इस्लाम मुस्लिम में ही देख लो तो मुस्लिम आप जब भी सुनोगे उन लोग के मुंह से तो यही सुनोगे, ये भी मुस्लिम है वो भी मुस्लिम है, मुस्लिम मुस्लिम भाई भाई, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, हिंदुइज्म में क्या होता है कि लोग ये बोलते हैं कि ये भी पंडित है मैं भी पंडित हूँ, मतलब भाई भाई, ये छोटी जात का है, ये मेरा दुश्मन है। तो ऐसा क्या होता है कि देखो हमारे इंडिया के अंदर क्योंकि ज़्यादातर पॉपुलेशन हिंदू लोगों की है, जिसकी वजह से हमारे कंट्री के अंदर कास्ट सिस्टम भी ज़्यादा दिखने को मिलता है कि लोग जो है हिंदू के अंदर ही और ज़्यादा अपने आप को टुकड़ों में बांट देते हैं। कोई बोलता है मैं ब्राह्मण हूँ, कोई बोलता है क्षत्रिय हूँ, और उसके अंदर भी और टुकड़ों में बांट देते हैं कि मैं क्षत्रिय के अंदर भी ये वाला क्षत्रिय हूँ, मैं वो वाला क्षत्रिय हूँ। तो इस तरह से लोगों ने अपने आप को और बांट दिया है। वैसे तो चार बेसिकली जो हमारे पुराने वेद, बेसिकली जो पुराने फोर वर्णास है वो क्या है तो आपको याद दिला देता हूँ। सबसे पहला था ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। इन चारों को हमने बेसिकली पुराने समय में उनके काम के हिसाब से बांटा था। मतलब क्या कि देखो जब इंडो आर्यंस जब आए थे, मतलब जो सेंट्रल एशिया है वहाँ से नीचे आए थे, इंडिया के इधर ऊपर वाले हिस्से में आए थे, तो वहाँ पर उन्होंने क्या सोचा कि देखो हम इतनी मेहनत करते हैं, मान लो मैं राजा हूँ, अब जैसे अपने घर में मान लो कि आप बहुत ज़्यादा कमाते हो, आप ही सारा घर का खर्च उठाते हो, तो आप क्या चाहोगे कि मेरी ज़्यादा इज्जत होनी चाहिए और जो खाली बैठा हुआ है, जो छोटे मोटे काम करता है, उसकी मेरे से कम इज्जत होनी चाहिए। वैसे ही जो बेसिकली जो इंडो आर्यंस आए थे तो उन लोग भी यही सोचते थे कि हम देखो राजा महाराजा हैं, मैं इतना ताकतवर हूँ, मेरे पास ज़्यादा पावर है, तो मेरी ज़्यादा इज्जत होनी चाहिए, और जिनके पास जो कम काम करते हैं उनके पास कम इज्जत होनी चाहिए। अगर सब इक्वली रहेंगे, अब जैसे मान लो कोई सब दोस्ती है तो उसके अंदर क्या रहता है, सब एक दूसरे की बात को सुनते ही नहीं है कि अगर एक दोस्त है वो बोल रहा है भाई इधर चलते हैं, वो बोलेगा नहीं मैं नहीं जाएगा। लेकिन वहीं पे अगर आपका मान लो पप्पा बोलते हैं कि चलो इधर चलना है, और उस टाइम पर आप नहीं बोल सकते क्योंकि जानते हो कि उनके पास ज़्यादा पावर है। तो वैसे ही इसलिए उस टाइम पर भी लोगों को डिवाइड कर दिया गया था ताकि जो बड़ी लोग हैं, जो ज़्यादा मेहनत करते, जो बड़े पोस्ट पे, उनकी छोटी पोस्ट वाली बात सुने। तो इसलिए उस टाइम पर चार वर्णास में डिवाइड कर दिया था लोगों को, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, उनके काम के हिसाब से। बट धीरे धीरे क्या हुआ कि देखो अब कोई पंडित का बेटा रहता था तो वो भी ब्राह्मण, अगले वो भी जाकर पंडित ही बन जाता, जिसके वजह से यही साइकिल चलते चलते लोगों दिमाग में ये बैठ गया कि कोई अगर ब्राह्मण के घर पे पैदा हो जाएगा तो वो भी ब्राह्मण बन जाएगा। लेकिन पहले के टाइम पे ये नहीं था। उस टाइम पे ये सोचते थे लोग कि अगर ये ब्राह्मण का काम करे, मतलब किसी को कुछ पढ़ा रहा है, कुछ सिखा रहा है, धर्म का ज्ञान दे रहा है, तो उसे हम ब्राह्मण कहेंगे, पूजा पाठ कर रहा है तो। तो बट बाद में ये जो वर्णास का सिस्टम था ये कास्ट सिस्टम में बदल गया और लोगों ने अपने आप को कास्ट के हिसाब से बांटने लग गए। और ब्रिटिश जब आए तो उसके बाद और खास होने लग गया। उसके बाद देखो चौथा जो बेसिकली इसके अंदर दिखता है हमको वो होता है intra group culture differences. Basically caste system कोई और डिटेल वे में बताने के लिए है।
कि देखो इंट्रा ग्रुप कल्चर डिफरेंस का मतलब क्या कि जैसे एक कास्ट है, जैसे क्षत्रिय ही है, तो अब उसके अंदर भी और सब कास्ट होते हैं कि मैं ये वाला क्षत्रिय हूँ, मैं वो वाला क्षत्रिय हूँ, मैं राजपूत हूँ, मैं वो हूँ, मतलब बेसिकली उसके अंदर और टुकड़े बाइफोगेशन कर देते हैं कि मतलब सब कास्ट के अंदर, मतलब कास्ट के अंदर भी सब कास्ट बना देते हैं, इंट्रा ग्रुप कल्चर डिफरेंसेस। मतलब एक ग्रुप है उसके अंदर और ग्रुप्स बना देते हैं, सब ग्रुप्स बना देते हैं और वो एक दूसरे को बोलते हैं नहीं तू ये ग्रुप का आदमी है, मैं ये ग्रुप का आदमी हूँ, ठीक है। तो इसकी ये भी एक कल्चर दिखता है। उसके बाद पांचवा जो बेसिकली है वो है influence of the western culture. यानी कि देखो हमारे इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको दिखेगा कि वेस्टर्न कल्चर का काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा है। वेस्टर्न कल्चर मतलब क्या है कि जैसे अमेरिका जो ब्रिटिश लोग जो थे, पोर्टुगीज़ जो थे, उन लोग का मतलब जो वेस्ट से आए थे, जैसे ब्रिटे ब्रिटेन वाले हो गए। तो देखो जितने भी हमारे ऊपर कब्जा किए, हमारे ऊपर राज किए हैं, जैसे कि ब्रिटिश आए थे, उनसे पहले पोर्टुगीज़ आए थे, और ये मतलब जितने भी लोग आए थे, तो उन लोगों ने क्या था, हमारे ऊपर राज करने लगे थे, हमें गुलाम बना दिए थे। अब गुलामी की वजह से क्या हुआ, काफ़ी सारी चीज़ें जो थी उन लोगों की आदतें हमें भी लगने लग गई। मतलब क्या कि जैसे कि काफ़ी सारी जो फूड हैबिट थी कि उनको बर्गर पिज़्ज़ा वो सारी चीज़ें खाने की आदत थी, तो वो सारी आदतें हमें भी धीरे धीरे लगने लग गई। उनको गाना सुनने का अलग डिजाइन रहता था, हम लोग क्या अलग ही ढोल वोल बजाते थे, उन लोग म्यूज़िक बजाते थे, पियानो, वो सारी चीज़ें। तो वो सारी चीज़ें जो कल्चर उनकी थी वो हमें भी धीरे धीरे लगने लगी। तो वेस्टर्न कल्चर का काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस है हमारे इंडियन कल्चर के अंदर। तो ये भी मतलब एक पांचवा कैरेक्टरिस्टिक है कि मतलब काफ़ी ज़्यादा वेस्टर्न कल्चर का इन्फ्लुएंस है। उसके बाद देखो छठवां जो बेसिकली हमें एक कैरेक्टरिस्टिक दिखता है वो होता है कंट्रीब्यूशन फ्रॉम वेरियस रेसेस। यानी कि देखो अलग-अलग जो जात के लोग हैं, बोल सकते हो अलग-अलग जाति के जो लोग होते हैं, या फिर बोल सकते हो अलग-अलग जो लोग होते हैं कास्ट या फिर जाति के लोग, उनका काफ़ी ज़्यादा देख सकते हो कंट्रीब्यूशन है हमारे इंडिया के अंदर अलग-अलग चीज़ों के अंदर, ठीक है। जैसे कि प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड्स, बेसिकली ये जो लोग थे ये पुराने समय के लोग थे जो बाहर से आए थे। तो इनके वजह से क्या हुआ है कि हमारे इंडिया के अंदर जो बेसिकली पोट्री का जो आर्ट है, मतलब मटका बनाने का या फिर कल्टीवेशन का जो फूल मतलब बेसिकली खेती बाड़ी का, ये सारी जो चीज़ों का जो बेसिकली काम है, आर्ट है, ये सब इन लोगों के वजह से ही आया था। मतलब क्या होता था कि ये जो लोग थे जब बाहर से दूसरी जगह, मतलब मान लो एक जगह पर रहते थे, तो जब ये दूसरी जगह जाते थे तो वहाँ पर काफ़ी समय तक रह जाते थे, मतलब दो तीन महीना, छः सात महीना रह जाते थे, जिसके वजह से इनके पास खाने की कमी रहती थी। इसके लिए इन लोग क्या करते थे कि खुद का खेती करने लग जाते थे, फल फूल उगाने लग जाते थे। इसके वजह से ये जब इंडिया के अंदर आए तो इनके वजह से इंडिया के अंदर भी ये कल्चर आने लगा और लोग जो थे वो खेती बाड़ी करने लगे और पोल्ट्री जो था मटका वटका भी बनाने लग गए, सीख गए इनके वजह से। तो ये इनका बेसिकली मतलब एग्रीकल्चर के अंदर काफ़ी ज़्यादा इनका कंट्रीब्यूशन है प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड्स का। उसके बाद दूसरा होता है द ड्रेविडियंस। मतलब क्या, देखो जो ड्रेविडियंस है, बेसिकली ड्रेविडियंस जो थे वो इंडस वैली जो है, आपको पता नहीं याद होगा कि नहीं याद होगा, मैंने पहले पढ़ाया था, एनिमेशन के साथ में पढ़ाया था कि देखो पहले के टाइम पर जो हमारा इंडिया उसके ऊपर वाला जो हिस्सा है वहाँ पर पहले द्रविडियंस रहते थे, जो आज के हम साउथ वाले जिनको बोलते हैं। जब देखो इंडो आर्यंस जब आए तो उन लोगों ने क्या किया, द्रविडियंस जो थे उनके ऊपर राज करने लग गए, जिसकी वजह से वो जो द्रविडियन थे वो नीचे चले गए। मतलब ऊपर पहले रहते थे वो इंडस वैली के पास में, जहाँ पर उन्होंने अपना शहर वहर बसा लिया था, अच्छा खासा गाँव बसा लिया था। बट जब इंडो आर्यंस आए तो क्या हुआ था कि उन लोग देखो द्रविडियंस काफ़ी शांत रहते थे, लेकिन इंडो आर्यंस जो थे वो थोड़े क्षत्रिय टाइप में थे, मारपीट करने वाले थे, जिसकी वजह से वो हार मानकर नीचे चले गए, साउथ में चले गए, जिनको आज हम लोग साउथ वाले बोलते हैं, जो तमिल तेलुगु बोलते हैं उन लोग को ही। तो वो जो द्रविडियंस थे उन लोगों ने बेसिकली सिटी कल्चर लाया था कि मतलब किस तरह से हम शहर बना सकते हैं, और वही सारे तेलुगु, तमिल, कन्नाडा, ये सारे जो लैंग्वेज है वो द्रविडियंस लैंग्वेज से ही आए हैं, ठीक है। उसके बाद देखो तीसरा जो बेसिकली रेस है वो है द इंडो आर्यंस, जो कि हिंदू लोग हैं बेसिकली। देखो हिंदू किसको कहा जाता है, पहले के टाइम पे देखो हमारा जो बेसिकली इंडिया है उसके पास में ही, मतलब बेसिकली वेस्ट के साइड में ही, ऊपर में ही, वहाँ पर एक पहाड़ रहता था जिसको हिंदू पुष्प पर्वत कहा जाता था। तो जो भी लोग जो है वो उस पर्वत को पार करके आते थे उन लोगों को हिंदू बोला जाता था कि ये हिंदू लोग हैं, उस पर्वत को पार करके आए, हिंदू पुष्प पर्वत को। तो वैसे ही जब ये इंडो आर्यंस जो थे जब इस पर्वत को पार करके आ रहे थे, क्योंकि सेंट्रल एशिया से आ रहे थे, इंडिया के ऊपर से आ रहे थे, तो इन लोगों ने ये इस पर्वत को पार करके आया था और काफ़ी ज़्यादा लोग आए थे, जिसकी वजह से इन लोगों को हम हिंदू बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये जो इंडो आर्यंस थे इन लोगों ने बेसिकली वैदिक लिटरेचर लाया था, वेद का कि चार वेद होते हैं, और बेसिकली यही जो थे वो नहीं बोलते आर्य वंश जो मतलब राजा महाराजा था, आप टीवी में भी देखते हो ना करण अर्जुन, वो सारे जो टाइम है वो इंडो आर्यंस का ही बेसिकली है। आर्यवंश सूत देखते हो ना करण में कि वो सूत पुत्र है, तो वो बेसिकली आर्य इंडो आर्यंस का ही बेसिकली उस टाइम का ही बात रहती है इंडो आर्यंस के टाइम पे, ठीक है, कि सूत पुत्र है करण, वो सारी चीज़ें रहती है, ठीक है। तो इनके वजह से वैदिक लिटरेचर आया, दवाई ववाई, वेद जो चार वेद है वो सारी चीज़ें उस टाइम पे आई। उसके बाद चौथे जो रेस है वो है द इस्लामिक कल्चर, यानी कि देखो जो मुस्लिम लोग हैं, देखो इस्लाम जो है वो दूसरे देशों से आया, हमारे इंडिया के अंदर पहले से नहीं था, बाहर के लोगों ने आया, हमारे पर कब्जा किया, राज किया और इधर बस गए। जैसे इंडो आर्यंस जगह से दूसरी जगह से आए थे, तो बेसिकली उन्होंने कब्जा नहीं किया था, मतलब मारपीट नहीं की थी, बिना मारपीट के ही उन्हें मिल गया था जगह, क्योंकि खाली था जगह। बट इस्लाम जो थे, मुस्लिम जो थे, बाहर के जो लोग थे, उन लोगों ने मतलब बेसिकली राजा महाराजा आए थे, जंग लड़े, उसके बाद उनको जगह मिली थी। तो ये जो इस्लामिक कल्चर था, इनकी वजह से क्या हुआ, हमारे कंट्री के अंदर सलवार कमीज, दुपट्टा, ये सारी चीज़ों का जो कल्चर है, देखो मुस्लिम लोग में ही आपको दिखेगा कि सलवार कमीज पहनते, दुपट्टा पहनते, मतलब देखोगे तो लड़कियों का ज़्यादा सिक्योरिटी टाइप में रखते हैं कि लड़कियों को मतलब लोग देख ना सके गंदी नज़रों से। तो इसकी वजह से अभी के टाइम पे जो यंग गर्ल्स है उनको मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है कि मतलब दुपट्टा वट्टा पहन सकते हैं अपना, मतलब अच्छा दिखने के लिए, और साथ ही में तब सुरक्षा करने के लिए भी, अपने शरीर को बचाने के लिए। तो ये सारी चीज़ें मतलब बेसिकली ये सारी जो कल्चर्स है वो अलग अलग रेसेस की मदद से हमारे हमारे इंडिया के अंदर हमको दिखती है, ठीक है। तो मैं भी आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होगी, अलग अलग रेसेस जो है उनकी वजह से इंडिया के अंदर काफ़ी सारा कंट्रीब्यूशन हुआ है।
तो देखो अब डेमोग्राफिक कंपोजिशन का मतलब क्या होता है। तो देखो डेमोग्राफिक कंपोजिशन का मतलब होता है कि देखो हमारे कंट्री जो है बेसिकली देखो पूरी दुनिया में 2.4% जो एरिया है लैंड का वो इंडिया ऑक्यूपाई करता है। मतलब इंडिया जो है वो 2.4% जो लैंड है उस पर रहता है। उस 2.4% में 17.5% जो टोटल पॉपुलेशन है पूरी दुनिया की वो रहती है, ठीक है। मतलब 121 करोड़ की आबादी 2011 के सेंसस के हिसाब से बता रहा हूँ मैं, अभी के सेंसस के हिसाब से देखोगे तो 140 करोड़ है, ठीक है। तो ये जो बेसिकली 17.5% जो पॉपुलेशन है वो इंडिया के अंदर रहती है। अब देखो हमारा जो देश है इसके अंदर इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है, इतने सारे लोग रहते हैं। अब अगर हम चाहते हैं कि इनकी स्टडी करना है कि हर एक आदमी किस तरह का होता है, ये क्या करता है, अगर हम एक हर एक के बारे में जानना चाहते हैं तो अच्छा रहेगा कि हम इन्हें ग्रुप्स के में डिवाइड कर करके स्टडी करें। मतलब क्या कि अगर मान लो आपके पास 5 कुत्ते हैं, ठीक है, अब अगर आप जानना चाहते हो हर एक कुत्ते के बारे में तो आपके पास दो तरीके, एक तो हर एक कुत्ते को आप जा जा के पता करो, और दूसरा तरीका ये है कि उनको कुछ कैरेक्टरिस्टिक के हिसाब से उनको एक ग्रुप में डालकर एक ही आदमी की स्टडी करो और उस पूरे ग्रुप के बारे में जान लो। कि मतलब क्या कि अगर आप जानना चाहते हो कि जो लोग हैं, मान लो कोई मुस्लिम आदमी है तो वो किस तरह का रहते हैं, तो जितने भी मुस्लिम हैं अगर आप हर एक के पास जा जाकर देखोगे कि ये वाला मुस्लिम कैसे काम करता है, ये वाला कैसे करता है, ये क्या करता है, तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा और डाटा जो है एक्यूरेट नहीं निकलेगा। बट अगर मान लो जितने भी मुस्लिम हैं उनमें से आपने एक आदमी को पकड़ा, उसके बारे में जान लिया कि हाँ मुस्लिम जो होते हैं वो हर नमाज़ पढ़ते हैं या फिर फ्राइडे को पढ़ते हैं, ये सारी चीज़ें आपने डाटा ले ली तो आपको पता चल जाएगा मुस्लिम लोग क्या क्या करते हैं। या फिर हिंदू लोग के बारे में जानना है तो हिंदू के किसी एक आदमी को पकड़ लिया, उसके बारे में सर्वे ले लिया, 3-4 लोगों को पकड़ लिया, तो इससे क्या होगा कि आपको टोटल जो कंट्री है उसके अंदर जितने भी लोग हैं उनके बारे में पता चल जाएगा कि मतलब उन लोग किस तरह के, उन लोग क्या क्या कर रहे हैं, उन लोग क्या खरीद रहे हैं, क्या बेच रहे हैं, सारी चीज़ें समझ आएगी। तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि हमारी जो टोटल पॉपुलेशन होती है उसको डेमोग्राफिक के हिसाब से, मतलब उनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक के हिसाब से उन्हें डिवाइड कर देते हैं। मतलब जेंडर के हिसाब से डिवाइड कर दिया जाता है, उनके बेसिकली रिलीजन के हिसाब से डिवाइड कर दिया जाता है, कास्ट के हिसाब से डिवाइड कर दिया जाता है, ताकि उन्हें स्टडी किया जा सके कि हमारे देश के अंदर कितने हिंदू है, कितने मुस्लिम है, ये स्टडी किया जाता है। हमारे देश के अंदर कितने मेल है, कितने फीमेल है, ये स्टडी किया जाता है। हमारे देश के अंदर कितने पढ़े लिखे, कितने गंवार लोग हैं, ये सारी चीज़ें मतलब हम लोगों को बांट देते हैं ताकि स्टडी करने में आसानी हो। तो इसी को हम डेमोग्राफिक कंपोजिशन बोलते हैं, ठीक है। अब जैसे उसी में सबसे पहला जो बेसिकली कंपोजिशन होता है पॉपुलेशन का, वो होता है रिलीजन वाइज, यानी धर्म के हिसाब से लोगों को बांट देना। तो देखो काफ़ी सारे धर्म है हमारे कंट्री के अंदर, जिनमें से यहाँ पर कुछ का नाम गिनाया गया है, जैसे कि हिंदुज़म, इस्लाम, क्रिश्चियन, बेसिकली अलग अलग सिख, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म, ऐसे अलग अलग कास्ट है, बेसिकली कास्ट नहीं रिलीजन है जिनको बताया गया है, ठीक है। और यहाँ पर डायग्राम भी बताया गया है, देखो यहाँ पर चार्ट दिया गया है कि आपको समझ आएगा कि हमारे इंडिया के अंदर टोटल जो पॉपुलेशन है उसमें से कितने परसेंट जो है वो कौन से रिलीजन से बिलोंग करते हैं। अब यही डाटा जो है वो गवर्नमेंट भी है चाहती है ताकि उनको पता चले कि हमारी कंट्री के अंदर कितनी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो हिंदू है, कितनी परसेंट मुस्लिम है, ये सारी चीज़ें पता कर चली चल सके, ठीक है। तो इसके लिए ही मतलब ये कंपोजिशन की जाती है, ओके।
अब देखो बेसिकली अब इन सबको हम सेपरेटली समझ लेते हैं। जितने भी रिलीजन है, रिलीजन वाइज कंपोजिशन हम करेंगे तो इसके बारे में हमें जानना भी तो पड़ेगा ना कि किन रिलीजन्स का मतलब क्या होता है, ये रिलीजन वाले होते कौन है, तो इसके बारे में जानना ज़रूरी है। तो देखो एक एक रिलीजन को आप समझ लेते हैं। आपको ये चार्ट ज़्यादा डिटेल में समझाने की ज़रूरत नहीं है कि देखो हिंदुइज्म, हिंदू जो लोग हैं वो सबसे ज़्यादा है, 78.8% है, मान लो 80% ही लोग हैं, तो ये ज़्यादा हिंदू लोगों की ज़्यादा पॉपुलेशन है। उसके बाद इस्लाम आता है, मतलब मुस्लिम लोग, उसके बाद क्रिश्चियन लोग आते हैं, उसके बाद सिख आते हैं, उसके बाद बुद्ध लोग आते हैं, बुद्धिज़्म वाले लोग आते हैं। तो ये ऐसे मतलब कम होते जाते हैं। ओके, तो देखो सबसे पहला जो हमारा रिलीजन होता है जो सबसे बड़ा होता है, मतलब बेसिकली सबसे बड़ा नहीं बोल सकते कि मतलब कंट्री के पॉपुलेशन के हिसाब से देखोगे तो सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन जो है जो एक पर्टिकुलर रिलीजन को फॉलो करती है वो होता है हिंदुइज्म, ठीक है। तो हिंदुइज्म को बेसिकली हम हिंदू भी बोलते हैं, जो लोग हिंदुइज्म को फॉलो करते हैं उन्हें हम हिंदू बोलते हैं कि ये लोग जो है वो हिंदू लोग हैं, कि मतलब हिंदुइज्म के जितने भी रूल्स है वो सारी चीज़ों को फॉलो करते हैं, भगवान को मानते हैं, वो सारी चीज़ें करते हैं, ठीक है। तो देखो हिंदुइज्म के अंदर होता क्या है, तो देखो हिंदुइज्म बेसिकली आपको एक चीज़ बता देता हूँ, देखो वापस से याद दिला देता हूँ, हिंदू हम किसे बोलते हैं। तो हिंदू बेसिकली हम उन्हें ही बोलते हैं जो इंडो आर्यंस जो थे, जब वो हिंदू कुश पर्वत जो है, जो मतलब बेसिकली इंडिया के सबसे ऊपर वाले पार्ट में है, तो जब उसे पार करके आते हैं तो जो भी लोग हिंदू कुश पर्वत को पार करके आते थे पहले के टाइम पर, तो उन्हें हम हिंदू बोलते थे। तो क्या होता था, किस्मत से देखोगे तो जितने भी लोग पार करके आए थे वो एक ही रिलीजन मतलब एक ही थोड़े धर्म से बिलोंग करते थे, जिसके वजह से हम सबको ही हिंदू बोलते थे, तुम सब हिंदू लोग हो, ठीक है। तो वही लोग को हम हिंदुइज्म बोलते हैं। और धीरे धीरे क्या हुआ कि जो ऊपर वाला एरिया था वहाँ पर बहुत ज़्यादा ये इंडो आर्यंस की पॉपुलेशन बढ़ गई, और धीरे धीरे करते करते देखोगे तो ये हिंदुइज्म जो है वो बहुत ज़्यादा फैलते गया, बढ़ते गया, और आज के टाइम पर 80% जो पॉपुलेशन है वो हिंदू लोगों की ही है, ठीक है। और उस टाइम पे देखो तो बाकी का कोई मतलब रिलीजन के लोग नहीं थे उस टाइम पे, बहुत ज़्यादा मतलब हमारा इंडिया खाली खाली था, खाली द्रविडियंस रहते थे, तो इसलिए उस टाइम पर इतनी ज़्यादा फैलाव हो गई हिंदुइज्म की, ठीक है। तो देखो इनकी जो बेसिकली हिंदुइज्म मतलब हिंदू लोगों की जो मतलब बेसिकली जो हॉली बुक होती है वो होती है गीता, जो बोलते हैं ना मतलब कोर्ट के अंदर गीता के ऊपर हाथ रख के कसम खाओ, तो बेसिकली इसलिए रखाया जाता है गीता कि मतलब इनकी होली बुक है, मतलब क्या कि बहुत ज़्यादा इज्जत करने वाली बुक है। अगर आप उसके ऊपर भी हाथ रख के झूठ बोल देते हो तो आपके जितना मतलब बोल सकते हो कि दुनिया में आपके जितना पाप करने वाला आदमी और कोई नहीं कि उसके ऊपर भी हाथ रख के झूठ बोल दिया, ठीक है। तो देखो हिंदुज़म के अंदर चार चीज़ें रहती है, बेसिकली चार वैल्यूज़ जो रहती है वो एडॉप्ट की जाती है, मतलब क्या कि चार चीज़ें रहती है जो हर एक इंसान जो है वो करता है अपनी ज़िंदगी के अंदर और पाना चाहता है, ठीक है। सबसे पहला जो होता है वो होता है धर्मा, यानी क्या कि हर एक आदमी को अपना काम जो है, जो भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ड्यूटी है, उसे करना होगा, मतलब हिंदुइज्म के हिसाब से। जैसे पहले के टाइम में नहीं कृष्णा में रहता था, मतलब महाभारत में, कि मेरा धर्म है कि मुझे आपकी ही सहायता मतलब उसका काम मुझे करना ही होगा, मेरा धर्म है कि मेरा वो दोस्त है इसके लिए मुझे मदद करनी है। करण मतलब क्यों मान लो अपने दोस्त का मदद कर रहा था कि मतलब उसका धर्म था कि उसका दोस्त मुसीबत में, इसलिए मुझे उसकी मदद करनी ही होगी, चाहे मेरे सामने मेरा भाई क्यों ना हो।
तो इसलिए धर्म का बेसिकली मतलब यही होता है कि आपकी जो ड्यूटी है उसे फॉलो कीजिए, उसे पूरी कीजिए, ठीक है। तो धर्म को पूरा करना है आपका, मतलब जो भी आपका काम है। अभी के टाइम का धर्म वो अलग हो गया, अभी के टाइम पे धर्म का मतलब रिलीजन हो गया कि मैं ये धर्म का आदमी हूँ। पहले के टाइम पे धर्म जो था उसका मतलब होता था कि मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मुझे ये काम करना होगा। उसके बाद होता है अर्था। अर्था का मतलब होता है बेसिकली कि मुझे क्या क्या चीज़ें चाहिए, मतलब क्या आप जैसे कोई आदमी है तो उसे अपनी ज़िंदगी में क्या चाहिए रहता है कि मुझे ढेर सारे पैसे चाहिए, मैं अमीर बनना चाहता हूँ, मैं पावरफुल बनना चाहता हूँ, तो ये सारी चीज़ें जो रहती है वो चाहिए रहती है, ठीक है। तो इसे हम अर्था बोलते हैं। उसके बाद होता है कमा। कमा का मतलब होता है कि बेसिकली दुनिया की जितनी भी खुशियाँ हैं वो हमें चाहिए रहती है। कि मतलब क्या किया, मान लो मैं बहुत सारे पैसे कमा रहा हूँ तो मैं क्यों चाहता हूँ कि मैं इतने पैसे कमाऊँ, मुझे अर्था क्यों चाहिए, वेल्थ क्यों चाहिए? तो बेसिकली इसलिए चाहिए रहता है मेरे को, पावर भी इसलिए चाहिए ताकि मेरे को जिन दुनिया की जितनी भी खुशियाँ हैं वो मुझे मिल सके। कि मतलब मैं कुछ खाना चाहता हूँ अच्छा तो मैं खा सकूँ अगर मेरे पास पैसे रहेंगे, तो वो सारे जो डिज़ायर्स है मेरे जितने भी, उन्हें पूरा करना ही को हम कमा बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद होता है मोक्षा। मोक्षा का मतलब होता है बेसिकली आप कह सकते हो एक तरह से अपने दिल को और मन को शांत कर देना कि अब मैं पूरी तरह से खुश हूँ, मेरा मन शांत है, मैं खुश हो चुका हूँ अब, ठीक है। बेसिकली मोक्ष जो है जिसको हम बोलते हैं ना मोक्ष प्राप्ति, मोक्ष प्राप्ति का मतलब होता है कि शांति, आत्मा को शांति मिल गई। अब ये मरने के बाद भी होता है और मरने से पहले भी आप प्राप्त कर सकते हो किस तरह से। तो दो तरीके, वो एक होता है प्रवृत्ति मार्ग और एक होता है निवृत्ति मार्ग। प्रवृत्ति मार्ग का मतलब बेसिकली होता है कि मतलब क्या कि आपने क्या किया कि दुनिया की जितनी भी खुशियाँ थी वो आपने मतलब जितने भी मान लो कि आपने जितनी भी खुशियाँ है वो सारी चीज़ें पा ली, अब सब मतलब जितने भी आपकी सेटिस्फैक्शन थी आपने पूरी कर ली कि अब हाँ भाई अब मैं पूरा खुश हो चुका हूँ, दुनिया की जितनी भी खुशियाँ थी मैंने ले ली, ठीक है। तो इसको हम प्रवृत्ति मार्ग बोलते हैं, इससे भी आपका मन शांत हो जाता है। और दूसरा होता है निवृत्ति मार्ग। निवृत्ति मार्ग बेसिकली वो होता है जो संत लोग लेते हैं कि मोह माया से दूर हो जाते हैं, दुनिया के सारी चीज़ें त्याग देते हैं, घर को छोड़ देते हैं और शांति पाने के लिए संन्यास ले लेते हैं, तो वो जो चीज़ रहते हैं उसे हम निवृत्ति मार्ग बोलते हैं। जैसे बुद्ध ने लिया था तो वो सारे उन्हें हम निवृत्ति मार्ग बोलते हैं, ठीक है। तो ये हिंदुज़म होता है। उसके बाद होता है इस्लाम। इस्लाम बेसिकली मुस्लिम जो लोग होते हैं जो इस्लाम को फॉलो करते हैं, तो देखो इस्लाम का जो बेसिकली इसके अंदर जिनकी पूजा होती है तो वो होते हैं अल्लाह, उनकी पूजा की जाती है कि मतलब अल्लाह का उनका पूजा की जाती है। अब देखो इनका जो हॉली बुक है, मतलब इनका जो पवित्र ग्रंथ बोल सकते हो जिनको, तो वो है कुरान। मतलब कुरान को उन लोग पढ़ते भी है ताकि मतलब बेसिकली जैसे हम लोग गीता रहता है, हमारा गीता है, तो वैसे ही इस मुस्लिम लोग का जो रहता है वो कुरान रहता है, ठीक है। अब देखो ये जो बेसिकली इस्लाम है इसके अंदर पांच ड्यूटीज़ रहती है, बेसिकली पांच काम रहता है जो हर एक मुस्लिम को करना चाहिए। यानी कि अगर आप एक मुस्लिम हो तो आपको ये पांच चीज़ें करनी होगी। सबसे पहले बिलीव इन अल्लाह, यानी कि अगर आपके साथ कुछ भी बुरा हो रहा है तो आपको ये भरोसा रखना है कि आपके साथ अल्लाह है, मतलब बेसिकली अल्लाह है आपके साथ, आपकी मदद करेगा, ठीक है, कि मतलब अल्लाह के ऊपर भरोसा रखना है। उसके बाद दूसरा होता है prayers five times a day, मतलब हर रोज़ आपको पाँच बार नमाज़ पढ़नी है, ठीक है।
उसके बाद होता है गिविंग ऑफ अलार्म, अलम्स मतलब अलार्म देना है आपको। उसके बाद होता है fasting for a month every year, मतलब क्या रोज़ा जो बोलते हैं ना, एक महीने का रोज़ा रहता है तो वो वाला, तो वो आपको रखना है। उसके बाद होता है प्रेमेगे to Mecca and Mecca Medina, basically जो मक्का मदीना रहता है ना वहाँ पे जाना, ठीक है। अभी के टाइम पे कैसे लेटेस्ट न्यूज़ आया है कि एक आदमी है जो पैदल मक्का मदीना जा रहा है, काफ़ी ज़रा अभी न्यूज़ में आ रहा है। तो वही मक्का मदीना जाना, मतलब ज़िंदगी में एक बार आपको मक्का मदीना जो है वो जाना होगा। तो ये पांच ड्यूटी जो रहती है वो हर एक मुस्लिम को फॉलो करनी रहती है, ओके। उसके बाद देखो तीसरा जो बेसिकली रिलीजन होता है वो होता है क्रिश्चियनिटी, जिनको बेसिकली जो क्रिश्चियन लोग होते हैं वो इसे फॉलो करते हैं, जैसे कि अमेरिका वाले हैं तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें फॉलो की जाती है, ठीक है। तो देखो क्रिश्चियनिटी जो है वो इंडिया के अंदर आया कैसे, तो देखो क्रिश्चियनिटी पहले से नहीं इंडिया में था, जैसे इस्लामी है तो वो राजा महाराजाओं की मदद से आया था कि जो मुस्लिम जो राजा रहते थे उन लोग लेके आए थे कि मतलब कोई मुगल, मुगल वाला आदमी है तो वो आता था, जंग लड़ता था, जीत जाता था, देश जीत, कोई एरिया जीत जाता था, तो वहाँ पर फिर रहने लग जाता, जिसकी वजह से वहाँ पर इस्लाम की धीरे धीरे स्थापना होती गई। तो वैसे अब क्रिश्चियनिटी कैसे आया, तो क्रिश्चियनिटी इस तरह से नहीं आया था। स्टार्टिंग में देखोगे तो एक बेसिकली अपोस्टल थॉमस थे। अपोस्टल थॉमस का मतलब होता है कि मतलब बेसिकली गॉड का दूत, जिसको बेसिकली जीसस जो थे उनका एक दूत बोल सकते हो, जो उनका धर्म का प्रचार करते थे कि मतलब उनके धर्म के बारे में लोगों को बताते थे आपको क्या करना है अपनी ज़िंदगी के अंदर, क्या चीज़ें आपको नहीं करनी है, क्या करोगे तो गॉड जो है वो आपका मदद करेगा, और क्या करोगे तो गॉड आपके ऊपर गुस्सा हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें सिखाते थे। तो ये अपोस्टल थॉमस जो थे ये हमारे केरला के अंदर आए थे 52 एडी के अंदर, जिन्होंने थोड़ा बहुत किया था, धर्म प्रचार किया था। बट रियलिटी में देखोगे तो उतना ज़्यादा उस टाइम पर अफेक्ट नहीं पड़ा था। लेकिन जब पोर्टुगीज़ आए हमारे कंट्री के अंदर और फिर ब्रिटिश आए, तो ऐसे ही जब बाहर के जो वेस्टर्न कल्चर्स हमारे धीरे धीरे इंडिया के अंदर आने लगी, तब ज़्यादा ये मतलब क्रिश्चियनिटी जो था वो धीरे धीरे करते करते इंडिया के अंदर आने लगा। और ये फिर लास्ट बाद में थर्ड हमारा सबसे ज़्यादा बोल सकते हो रिलीजन जो है कंट्री का वो बन गया पॉपुलेशन के मामले में, ठीक है। अब क्रिश्चियनिटी के अंदर इनकी जो हॉली बुक, इनकी जो पवित्र किताब है वो है बाइबल। अब बाइबल के अंदर देखो दस कमांड्स दिए गए हैं, मतलब दस चीज़ें हैं जो आपको माननी है और फॉलो करनी है, ठीक है। बेसिकली कमांड्स दिए गए कि आपको ये करना है, भगवान ने दिया, लॉर्ड्स ने दिया है, ठीक है। सबसे पहला है you should have no other gods before me, मतलब मेरे सामने आपका दूसरा कोई भगवान नहीं होना चाहिए। दूसरा है you should not take the name of your God in vain, यानी कि फालतू में अपने भगवान का गॉड का नाम नहीं लेना है किसी गलत काम में या फिर फालतू चीज़ों में, ठीक है। Remember the Sabbath day to keep it holy. Basically देखो सबत डे का मतलब होता है कि देखो जब गॉड जो थे, जब मतलब पूरी दुनिया का क्रिएशन कर रहे थे, मानना है बेसिकली बाइबल में लिखा है कि मतलब जब गॉड जो था, जीसस जो थे, जब वो पूरी दुनिया का क्रिएशन कर रहे थे, तो जब लास्ट जो सैटरडे जब आया था, मतलब जो सबत डे बेसिकली उसे बोला जाता है कि मतलब हफ्ते का जो आखिरी दिन जो था सब सैटरडे, उस टाइम पे उन्होंने अपना सारा काम खत्म कर दिया था, वो उस दिन फिर आराम कर रहे थे, रेस्ट ले रहे थे। तो इसलिए उस दिन को हम सबत डे बोलते हैं कि मतलब उस दिन की इज्जत करो कि सारा अब काम हो चुका, अब आराम करने का डे और रेस्ट डे, ठीक है, कि मतलब जितना भी आपका काम हो सारी चीज़ें छोड़ो और आराम करो। अब भगवान भी मतलब उस दिन आराम कर रहे तो गॉड भी कर रहे हैं आराम। तो उस सबत डे को याद रखना है और उसे हॉली रखना है, मतलब उसको पवित्र रखना है, ठीक है। उसके बाद honour your father and mother, मतलब अपने मम्मी पापा का इस, मतलब इज्जत रख करो। उसके बाद यू शुड नॉट मर्डर, मतलब आपको खून नहीं करना है किसी का भी, मतलब कोई भी गलत काम नहीं करना है। You should not commit adultery. Adultery का मतलब होता है कि देखो कि मान लो आप हो और एक मैरिड वुमेन है, कोई औरत है जो शादीशुदा और आपके बीच में कोई चक्कर चल रहा है, तो उसे अडल्टरी बोलते हैं। तो ये आपको चीज़ नहीं करनी है। उसके बाद यू शुड नॉट स्टील, यानी चोरी चकारी नहीं करनी है। उसके बाद you should not bear false witness against your neighbours, यानी कि आपके आसपास में जो लोग हैं आपके साथ में, उनके खिलाफ में आपको कोई भी मतलब झूठी गवाही नहीं देनी है। मतलब आपके साथ में कोई है और उसके बारे में आप झूठ बोल दे रहे हो ताकि वो फंसे, तो ये सारी चीज़ें नहीं करनी है आपको। You should not covet your neighbour's wife, यानी अपनी जो आपके आसपास में जो लोग हैं, देखो नाइबर्स का मतलब ये नहीं कि आपका पड़ोसी वाला है, आपके आसपास में जो लोग हैं, आपके दोस्त हो गए या फिर आपके आसपास में जो भी लोग हैं, उनकी पत्नियों के ऊपर आपको गंदी नज़रें नहीं रखनी है, ये सारी चीज़ें सोच नहीं रखनी है, ये सारी चीज़ें बताई जा रही है। उसके बाद लास्ट जो है वो ये है कि you should not covet anything that belongs to your neighbours, यानी आपके आसपास में जो लोग हैं उनसे जो भी चीज़ उनके पास है तो उसके लिए आपको कोई भी, भी मतलब बोलते हैं ना लालच नहीं करना है कि मतलब इसके पास गाड़ी आ गई तो मेरे पास क्यों नहीं है, इसके पास इतनी सुंदर बीवी है मेरे पास क्यों नहीं है, तो ऐसी जलन नहीं बनानी है, दूसरे के लिए जलना नहीं है, अपने पास जो उसी में खुश रहना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कमांडमेंट्स दी गई है लॉर्ड के द्वारा, ठीक है। उसके बाद चौथा जो रिलीजन होता है वो होता है सिखिज़म। सिखिज़म का मतलब बेसिकली जो पंजाबी लोग रहते हैं ना उन लोग का रहता है। तो इसका जो स्थापना किए थे वो गुरु नानक थे। बेसिकली जो नाइन गुरुज थे, नौ गुरुज थे और गुरु नानक थे, उन्होंने मिलकर किया था। और इनकी जो पवित्र ग्रंथ है, हॉली बुक है, वो है श्री गुरु ग्रंथ साहिब, बेसिकली ये किताब का नाम है। तो इनका ये पवित्र ग्रंथ है। अब देखो ये जो सिखिज़म होता है इनका एक सिंबल होता है, मतलब बेसिकली एक सिंबल होता है जिसको हम फाइव केस बोलते हैं। फाइव केस मतलब पाँच के है। सबसे पहला होता है केश मतलब बाल। अब मतलब कोई भी पंजाबी है या फिर कोई भी सिख है तो उसे बाल रखने चाहिए। देखा भी आपने जितने भी सिख होते हैं वो बाल रखते हैं, पगड़ी बांध लेते हैं, लंबे लंबे बाल रहते हैं, तो केश। दूसरा होता है कंघा यानी कड़ा पहनना है। तीसरा होता है कड़ा, बेसिकली कंघा मतलब कंघी होता है, ठीक है, कि मतलब इतने लंबे लंबे बाल रहेंगे तो कंघी भी रखना चाहिए ना, तो कंघा। उसके बाद कड़ा होता है मतलब ब्रेसलेट या फिर बोल सकते हो कड़ा। उसके बाद होता है किरपन यानी एक तलवार रहती है छोटी सी, उसको किरपन बोलते हैं, स्वॉर्ड टाइप में। उसके बाद होता है कच्चा, यानी कि बेसिकली छोटा सा धोती टाइप में रहता है तो उसे हम कच्चा बोलते हैं, ठीक है। शॉर्ट्स रहते हैं, छोटे पैंट्स रहते हैं वो। तो ये पांच बेसिकली केस है जो सिंबल रहते हैं एक सिखिज्म के, ठीक है।
उसके बाद देखो पांचवा जो रिलीजन है जो इंडिया के अंदर होता है वो होता है बुद्धिज़्म, ठीक है। बुद्धिज़्म का देखो मतलब क्या होता है, तो देखो बुद्धिज़्म जो होता है बेसिकली ये जो गौतम बुद्ध जो थे उन्होंने इसकी शुरुआत की थी। मतलब क्या कि बेसिकली इनका बेसिकली देखोगे तो जो गौतम बुद्ध जो थे उनका बुद्धिज़्म का शुरुआत करने का यही मतलब था कि देखो इंसान जो है उसके ज़िंदगी के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, स्ट्रगल रहता है, दुख रहता है, तो इन दुखों से किस तरह से दूर हुआ जा सकता है और किस तरह से शांति पाई जा सकती है। तो बेसिकली बुद्धिज़्म का यही गोल रहता है, मतलब शांति पाना, निर्वाणा को पाना, ठीक है, निर्वाणा को। अब देखो ये जो बुद्धिज़्म है, जो भी लोग इसे फॉलो करते हैं, मतलब जो भी लोग बुद्धिज़्म को फॉलो करते हैं, तो इंडिया के अंदर इसके अंदर जितनी भी टोटल पॉपुलेशन है जो बुद्धिज़्म को फॉलो करते हैं उसमें से 85% जो पॉपुलेशन है वो महाराष्ट्र के अंदर है। अब देखो ये जो बेसिकली बुद्धिज़्म जो है इसके दो सबसे बड़े जो स्कूल ऑफ थॉट है जिसको हम आश्रम बोल सकते हैं, तो जो सबसे बड़े दो आश्रम है बुद्धिज़्म के वो हिनामया और महायाना है, ठीक है। याद रखना आपको, मे बी एम सी क्यूज़ में आ सकता है, तो याद रखो। अब देखो इनकी जो हॉली बुक है बुद्धिज़्म की वो है त्रिपिटिका, ये इनकी हॉली बुक है, मतलब पवित्र ग्रंथ है। अब देखो ये जो बुद्धिज़्म है इनका मेन गोल क्या रहता है, काय को मतलब ये बुद्धिज़्म बना है, तो देखो इसकी शुरुआत गौतम बुद्ध ने इसीलिए की थी ताकि वो ये जान सके। देखो शुरुआत में तो उनका बेसिकली गोल यही था कि उनको ये जानना है कि ज़िंदगी के अंदर आखिर दुख जो है वो क्या होता है, दुख क्यों होता है, दुख को किस तरह दूर किया जा सकता है, ज़िंदगी किस चीज़ के लिए है, ज़िंदगी का महत्व क्या है, मतलब काफ़ी सारी चीज़ों को जानने के लिए कि मतलब किस तरह से हम ज़िंदगी के अंदर शांति पा सकते हैं, निर्वाणा को किस तरह से पा सकते हैं। तो उसका ही मेन गोल था निर्वाणा को पाना, मतलब अल्टीमेट स्पिरिचुअल गोल कि मतलब ज़िंदगी के अंदर हम किस तरह से अपने मन को शांत कर सकते हैं, अपनी आत्मा को किस तरह से शांत किया जा सकता है, बोल सकते हैं ना मोक्ष की प्राप्ति किस तरह से होती, हो सकती है जिंदा होते हुए भी, ठीक है। तो देखो गौतम बुद्ध, बुद्ध जो थे उन्होंने चार नोबल ट्रूथ बताए थे। तो देखो सबसे पहले जो उनका ट्रूथ था, मतलब बेसिकली बताया था उन्होंने, वो था ऑल एग्जिस्टेंस इज दुख, यानी कि ज़िंदगी के अंदर कुछ एग्जिस्ट करता है तो वो होता है दुख, यानी कि हर एक आदमी को दुख है, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, गरीब हो चाहे अमीर हो, ठीक है। दूसरा चीज़ उन्होंने बताया था द कॉज ऑफ दुख इज़ क्रेविंग, यानी कि अगर आपको जानना है कि दुख आखिर हर एक आदमी को होता क्यों है, तो इसका सिंपल सा आंसर है क्रेविंग, यानी कि अगर आपको कोई भी चीज़ चाहिए रहता है तो अगर वो चीज़ मिल जाती है तो दुख रहता है, नहीं मिलती है तो भी दुख रहता है। यानी अगर मिल गई, मान लो अगर आपको कोई लड़की चाहिए थी कि मेरे को ये लड़की से शादी करना है, और अगर वो लड़की आपको मिल जाती है, अब दुख ये बात का रहेगा कि ये लड़की कहीं मुझे छोड़ के ना चली जाए, और अगर नहीं मिलती है तो दुख ये बात करेगा कि ये लड़की मुझे मिली नहीं। तो मतलब देखोगे तो एक तरह से क्रेविंग जो है, डिज़ायर जो है, उसकी वजह से ही आपको दुख होता है। तो द कॉज ऑफ दुख इज़ क्रेविंग. उसके बाद तीसरा जो इन्होंने बेसिकली ट्रूथ बताया था ये था कि देखो जब कंसेशन ऑफ दुख कंसर्नेड विद द कंसेशन ऑफ क्रेविंग, यानी कि अगर आप किसी भी तरीके का दुख पाना चाहते हो इसके लिए आपको क्रेविंग भी करनी होगी। यानी कि अगर आप क्रेविंग को हटा देते हो, यानी डिज़ायर को हटा देते हो अपने ज़िंदगी के अंदर, यानी आप, आपको कुछ भी नहीं चाहिए ज़िंदगी से, तो आपको कहीं से भी दुख भी नहीं होगा। मतलब क्या, अगर आपको मान लो कोई चीज़ नहीं चाहिए, आपको ना गाड़ी चाहिए ना बंगला चाहिए, आपको कुछ नहीं चाहिए, तो जब आपको कुछ चाहिए ही नहीं तो आपको मिले ना मिले कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, फिर आपको दुख भी नहीं होगा, ठीक है।
सो, ये मतलब बेसिकली तीसरा ट्रूथ बताया था। उसके बाद क्या था कि there is a path that basically lead from दुख, यानी कि एक रास्ता है जहाँ से हम दुख को पार करते हुए जा सकते हैं और निर्वाणा को प्राप्त कर सकते हैं, यानी शांति को पा सकते हैं। अल्टीमेट स्पिरिचुअल गोल जो है, यानी कि आप अल्टीमेट बेसिकली बोल सकते हैं ना, अपने मन को शांत कर सकते हो, मोक्ष प्राप्त कर सकते हो जीते जी, ठीक है। अब बेसिकली ये क्या रास्ता है, तो इसे हम एट फोल्ड पाथ बोलते हैं। एट फोल्ड पाथ मतलब बेसिकली ये बोल सकते हो कि अपने ज़िंदगी के अंदर आपको ये चार चीज़ें हैं जो फॉलो करनी है अपने ज़िंदगी के जर्नी के अंदर, रास्ते के अंदर। तो ये एट फोल्ड पाथ है। तो मतलब अगर आप ये चारों चीज़ों को मतलब आठों चीज़ों को फॉलो करते हो तो आपकी ज़िंदगी में दुख जो है वो बहुत कम हो जाएगा या फिर नहीं रहेगा, ठीक है। तो देखो क्या क्या चीज़ें, सबसे पहले है राइट व्यू, यानी क्या कि अगर आप किसी भी चीज़ को देखते हो तो उसके तरफ बोल सकते हैं ना एक राइट परसेप्शन रखनी चाहिए, सही तरीके से देखना चाहिए किसी भी चीज़ को। मान लो एक लड़का लड़की साथ में जा रहे हैं तो आप ये सोचो कि लड़का लड़की का कुछ चल रहा रहेगा चक्कर, तो ये गलत व्यू हो गया। और वहीं पर अगर आपका ये रहेगा दिमाग में ही नहीं हो सकता है दोस्त होंगे भाई बहन होंगे, मतलब इस तरह का व्यू रहेगा कि दोनों लड़का लड़की है भाई बहन दोस्त होंगे जा रहे हैं साथ में, क्या हो गया, तो ऐसे टाइम पर आपको किसी भी तरह दुख जो है वो फील नहीं होगा। तो राइट व्यू रखना है आपको। उसके बाद होता है राइट इंटेंशन, यानी कि देखो अब जैसे कोई चोर है वो हाथ में चाकू लिया रहता है और एक डॉक्टर है वो भी हाथ में चाकू लिया रहता है, दोनों जो है वो इंसान के पेट के अंदर वो चाकू का इस्तेमाल करते हैं, बट फ़र्क इतना रहता है चोर गलत इंटेंशन के साथ उस चाकू का इस्तेमाल करता है और डॉक्टर अच्छे इंटेंशन के साथ। डॉक्टर बचाना चाहता है पेशेंट को और जो क्रिमिनल है वो मारना चाहता है। तो इसीलिए जो क्रिमिनल होता है उसके साथ बुरा हो जाता है, वो दुख सहता है, ज़िंदगी भर जेल में जाता है, और जो डॉक्टर होता है उसे पैसे मिलते हैं और वो खुशियाँ प्राप्त करता है। तो इसलिए राइट इंटेंशन भी रखना है। उसके बाद होता है राइट स्पीच सही बोलिए। उसके बाद होता है राइट एक्शन, यानी सही काम भी कीजिए। राइट लाइवलीहुड, यानी सही तरीके से ज़िंदगी को जी जी जिए, मतलब क्या, मतलब गलत तरीके से कमाई ना कीजिए, मतलब चोरी चकारी करके इधर उधर से गलत काम करके ना, सही तरीके से अपनी ज़िंदगी को जी जिए, मतलब ईमानदारी से। उसके बाद होता है राइट एफर्ट्स, यानी सही जगह पे मेहनत कीजिए, फालतू जगह पे मेहनत मत कीजिए, यानी लड़ाई झगड़े चल रहा है तो वहाँ पे मेहनत मत कीजिए, दूसरी जगह पे उस मेहनत कीजिए। उसके बाद होता है राइट माइंडफुलनेस, यानी कि अपने दिमाग को सही चीज़ों से भरिए, गलत चीज़ों से नहीं। उसके बाद होता है राइट कंसंट्रेशन, यानी कि सही जगह पे फोकस कीजिए, गलत जगह पे नहीं। तो ये सही चीज़ें अगर आप चीज़ों को ध्यान रखते हो, एट फोल्ड पाथ को फॉलो करते हो, तो आपके ज़िंदगी में कभी भी दुख नहीं होगा। तो ये बेसिकली आठ चीज़ें जो थी वो बुद्ध ने सिखाई थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बुद्धिज़्म के बारे में भी आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद होता है बेसिकली जैनिज़्म। अब जैनिज़्म जो है बेसिकली इसको आप बोल सकते हो कि इनकी काफ़ी ज़्यादा कम पॉपुलेशन है हमारे कंट्री के अंदर जैनिज़्म की। तो देखो ये जैनिज़्म जो है ये क्या होता है, तो देखो जैनिज़्म जो है इसके अंदर देखोगे तो जैन कम्युनिटी जो है उनका बेसिकली काम ये रहता है। देखोगे तो इसके अंदर भी बुद्धिज़्म की तरह ही है कि ये भी शांति पाना चाहते हैं, ये भी निर्वाणा जो है उसको प्राप्त करना चाहते हैं।
तो ये भी वैसा ही है टोटली, बस फ़र्क इतना है इसके अंदर कि देखो इसके अंदर क्या होता है कि जैनिज़्म के अंदर हम लोगों को दो हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं। यानी कि देखो अगर आप बनना चाह एक जैनिज़्म बनना चाहते हो, आप चाहते हो कि मैं जैन बन जाऊँ, मतलब जैन कम्युनिटी का हिस्सा बन जाऊँ, तो इसके लिए आपको काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपको फॉलो करनी रहती है, ठीक है। अब बेसिकली देखोगे तो इनके अंदर किन की पूजा की जाती है, तो देखो लॉर्ड महावीर जो है, भगवान महावीर जो है उनकी पूजा की जाती है, जो कि चौबीसवें तीर्थंकर है, ठीक है। बेसिकली तीर्थंकर का मतलब होता है जो बेसिकली कह सकते हैं ना भगवान का रूप जो होता है कि भगवान के जो दूत होते हैं वो, तो ऐसे चौबीस बेसिकली ट्वेंटी थ्री पहले के तीर्थंकर थे, तो उनमें से जो लास्ट में जो आखिरी जो तीर्थंकर थे वो लॉर्ड महावीर थे, चौबीसवें, ठीक है। तो इनकी पूजा की जाती है। अब देखो ये जो बेसिकली इनकी जो हॉली बुक है वो है अगामस, मतलब बेसिकली जो लॉर्ड महावीर ने लिखी थी, मतलब लिखी थी ग्रंथ लिखी थी, तो इनकी हॉली बुक जो है वो अगामस है, याद रखना अगामस, ठीक है। अब देखो जैनिज्म के अंदर दो सेक्ट्स में लोगों को डिवाइड किया गया है, एक होता है दिगंबर, एक होता है श्वेतांबर। यानी कि अगर आप जैन बनना चाहते हो तो आप इन दोनों में से एक कर के बन सकते हो, ठीक है। दिगंबर, देखो दिगंबर और श्वेतांबर का मतलब क्या होता है कि मतलब बेसिकली देखो जैनिज्म के अंदर दो तरीके के लोग होते हैं, एक होते हैं जो पूरी दुनिया से मतलब क्या है मतलब अपना सारी चीज़ों को त्याग देते हैं, यहाँ तक कि अपने कपड़े को भी त्याग देते हैं, मतलब कपड़े वपड़े कुछ नहीं पहनते। जैसे लॉर्ड महावीर है तो मतलब वो कपड़े तक को त्याग दिए थे, वो सारी चीज़ों को त्याग दिए थे, ठीक है। मतलब एक चीज़ कपड़े भी नहीं पहनते थे, ठीक है, मतलब कुछ नहीं पहनते थे, पूरा जो कपड़े वपड़े सब चीज़ों को, दुनिया के हर चीज़ को त्याग दिए थे। तो एक वो रहते और दूसरे वो रहते जो हर चीज़ को वो भी त्याग देते हैं, बस फ़र्क इतना रहता है, बस वो सफ़ेद कपड़े पहन लेते हैं और एक मास्क लगा लेते हैं। मास्क लगाने का बेसिकली ये मतलब रहता है कि हम कुछ बोलेंगे नहीं फालतू चीज़ें, मतलब कुछ भी ज़रूरत की चीज़ में ही हम बोल सकते हैं, फालतू चीज़ें में आवाज़ निकालने की क्या ज़रूरत है। तो दो तरह का मतलब सेक्स में डिवाइड किया गया है, जहाँ पर थ्री जूस जो है जिन्हें फॉलो करना रहता है, बेसिकली जिसे आप प्रिंसिपल्स कह सकते हैं, गाइडलाइंस बोल सकते हो, गाइडिंग बेसिकली प्रिंसिपल्स है। तो ये तीन चीज़ें जो है वो फॉलो करनी रहती है जैनिज्म के अंदर। सबसे तो देखो सबसे पहला जो है वो है राइट परसेप्शन, यानी कि राइट व्यू रखना, आपको सही सोच रखनी है। दूसरा होता है राइट नॉलेज, यानी कि आपको सही नॉलेज रखनी है, इन्फॉर्मेशन आपके पास सही होनी चाहिए, गलत इन्फॉर्मेशन के साथ आप किसी से भी बात ना करें। दूसरा होता है राइट कंडक्ट, यानी सही एक्शन होने चाहिए आपके, सही काम करना है आपको, ठीक है। तो in order to promote spiritual development and achieve liberation, मतलब बेसिकली निर्वाणा को आप प्राप्त करना चाहते हो तो आपको ये कुछ चीज़ें हैं बेसिकली फाइव मेन बेसिकली वर्ब्स है जिनको आपको फॉलो करना है। मतलब जैसे बुद्धिज़्म के अंदर था कि आपको एट बेसिकली जो पैथ थे, एट फोल्ड पैथ जो थे, वैसे यहाँ पर पांच चीज़ें हैं जो अगर आप फॉलो करते हो तो आप निर्वाणा को प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहला है अहिंसा, यानी कि आपको झगड़ा झगड़ी नहीं करना है, नॉन वायलेंस करना है। उसके बाद है सत्य, यानी कि आपको हमेशा सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना है।
उसके बाद होता है असत्य, यानी कि नॉन स्टीलिंग, यानी चोरी चकारी नहीं करनी आपको, कहीं से भी कुछ चोरी चकारी वो सारी गलत काम नहीं करना है। उसके बाद होता है ब्रह्मचर्य, यानी क्या कि बेसिकली ब्रह्म रहता है ना, ब्रह्मचारी बन जाते हैं कि मतलब लड़कियों से मोह माया से दूर हो जाना है। उसके बाद होता है अपिग्रह। अपिग्रह का मतलब बेसिकली होता है कि दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी खुशियाँ हैं, जितनी भी मोह माया है, उन सारी चीज़ों से डिटैच हो जाना, दूर हो जाना। जैसे संत लोग रहते हैं कि क्या आपने सारी चीज़ों को छोड़ देते हैं, जितने मोह माया से दूर होकर जाकर संन्यास ले लेते हैं, तो वो कर, वो काम करोगे अगर आप, तो आप निर्वाणा को प्राप्त कर सकते हो, यानी शांति को, कि आपकी ज़िंदगी में फिर दुख नहीं होगा, ठीक है। तो ये जैनिज़्म के बारे में। उसके बाद होता है जुडाइज़म, ठीक है। जुडाइज़म को हम यहूदी धर्म भी बोलते हैं। अब देखो यहूदी धर्म जो है, जुडाइज़म जो है, ये इंडिया के अंदर पहले से नहीं था, ये दूसरे कंट्री से आया था, ठीक है, बाहर देश से आया था। बेसिकली इसकी एक स्टोरी है जो मैंने आपको पहले से बताई है, तो ज़्यादा डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है। कि देखो जो मूसा था, जो माउंट सिनाई में जो गॉड थे, उन्होंने बेसिकली वहाँ पर उसको दर्शन दिए और वहाँ पर उन्होंने उसको कुछ मतलब बेसिकली कमांड दिए, कुछ चीज़ें सिखाई थी, कुछ लॉस बताए थे, कुछ प्रिंसिपल बताए थे ज़िंदगी और कुछ बातें बताई थी, ठीक है। तो काफ़ी सारी बातें बताई थी। तो वही जो मूसा था उसी ने फिर बाद में आगे चल के ये जो मतलब भगवान की जितनी भी चीज़ें थी वो लोगों को बताई और धर्म का प्रचार किया और लोगों को यहूदी धर्म के साथ जोड़ते गया, ठीक है। तो मतलब ये जो मूसा थे इन्होंने ही की थी और इन्होंने बेसिकली पांच किताबें लिखी थी मूसा ने, जिसको मिलाकर हम वो जो पूरे पांच किताबों के जो सेट है उनको मिलाकर हम तोरा कहते हैं। ये मतलब तोरा बेसिकली पांच किताबें, उसको हम तोरा बोलते हैं। तो ये जो तोरा है ये इनकी हॉली बुक है, पवित्र ग्रंथ है जो मूसा ने लिखी थी। अब देखो ये जो बेसिकली यहूदी धर्म जो है जुडाइज़म, देखोगे तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा माइनॉरिटी वाला मतलब बेसिकली कह सकते हो रिलीजन है, बहुत ज़्यादा कम इसकी पॉपुलेशन जो है वो हमारे इंडिया के अंदर है। अब उसमें से देखोगे तो जो पचास परसेंट जो पॉपुलेशन है, मतलब टोटल जितनी भी जुडाइज़म को फॉलो करते हैं यहूदी धर्म के जो लोग हैं, तो उसमें से पचास परसेंट जो है वो मणिपुर और मिजोरम में रहते हैं और पच्चीस परसेंट जो लोग हैं वो मुंबई में रहते हैं, ठीक है। तो बेसिकली स्टेटिस्टिक था, थोड़ा सा एस्टिमेट निकाला गया था, ओके। तो ये होता है यहूदी धर्म, इसकी शुरुआत किसने की थी तो मूसा ने की थी, ओके। उसके बाद होता है आठवां और एक लास्ट धर्म जो बताया गया है वो है ज़ोरास्ट्रियनिज्म, जिसको हम पारसी धर्म भी बोलते हैं हिंदी के अंदर। आपने सुना होगा बट आपको याद नहीं होगा, पारसी धर्म बोलते हैं। तो देखो ये जो ज़ोरास्ट्रियनिज्म है बेसिकली इसने इस बेसिकली इसकी जो शुरुआत थी वो ज़ोरास्टर नाम के एक आदमी जो था उन्होंने इसकी की थी। बेसिकली वो भी ऐसे ही थे कि मतलब धर्म का प्रचार करते करते इन्होंने फैलाया था, सारी चीज़ें बातें बताई थी, लोगों को धर्म के बारे में बताया था, ठीक है। तो देखोगे तो ये जो ज़ोरास्ट्रियनिज्म है इसके अंदर क्या है, बेसिकली इनकी जो पवित्र ग्रंथ है, इनकी जो हॉली बुक है उसका नाम है जेंड अवस्था, ठीक है। ये जो जेंड अवस्था है ये इनकी हॉली बुक का नाम है। अब बेसिकली ये जो इनकी हॉली बुक है इसके अंदर काफ़ी सारे प्रिंसिपल्स दिए गए, काफ़ी सारे कमांड्स दिए गए कि मतलब आपको ये ये काम करना है।
जिसके अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें दी गई है। बेसिकली इसके अंदर देखोगे तो यह पारसी धर्म के अंदर काफ़ी ज़्यादा माना जाता है इनके हॉली बुक में भी कि देखो दुनिया के अंदर हर समय शैतान और भगवान के बीच में जंग जो है वो चलती रहती है, मतलब डेविल और गॉड के बीच में हमेशा मतलब जंग चलती रहती है, मतलब ये पारसी धर्म जो है इनका मानना रहता था, ठीक है। सो पारसी धर्म जो है वो सबसे कम माइनॉरिटी वाले, मतलब सबसे ज़्यादा माइनॉरिटी वाले पॉपुलेटे पॉपुलेशन वाले रिलीजन है हमारे कंट्री के अंदर। मतलब क्या सबसे कम जो है वो पारसी लोग आते हैं, उसके बाद यहूदी धर्म आता है, उसके बाद आते हैं जैन लोग, जैनिज़्म। तो ऐसे ही करते करते जाओगे तो सबसे ऊपर जो है वो हिंदुइज्म आता है, ठीक है। तो ये जितने भी रिलीजन्स थे वो थे, मे भी आपको सारे रिलीजन समझ आ गए होंगे। अब देखो उसके बाद होता है caste wise composition of Indian population, यानी क्या कि अब हम लोगों को कास्ट के हिसाब से भी लोगों को डिवाइड कर देते हैं, अलग अलग हिस्सों में बांट देते हैं। अब देखो आपको मैं बता देता हूँ कुछ चीज़ें जो आपको पेपर में याद रखने के लिए काम लगेगी। देखो कास्ट जो है उसको एक स्पेनिश वर्ड से लिया गया है जिसका नाम होता है कास्टा। कास्टा का मतलब बेसिकली होता है कि रेस हो गया, ब्रेस, बेसिकली रेस ब्रीड जो होते हैं, जात जो होते हैं अलग अलग, जैसे जानवरों का कैसे रहता है प्रजाति रहते हैं, तो उसी से लिया गया है कास्टा को ही हम कास्ट सिस्टम में इस्तेमाल करते हैं कि लोगों को हम अलग अलग हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं, सोशल स्ट्रैटिफिकेशन कर देते हैं, ठीक है। अब ये जो सोशल स्ट्रैटिफिकेशन है काफ़ी ज़्यादा अजीब है इंडिया के अंदर, क्योंकि देखो एक दो रहता है हिस्सा तो समझ आता है कि हाँ भाई दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया, तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया, लेकिन हमारे इंडिया के अंदर देखोगे तो एक दो हिस्सों में डिवाइड नहीं किया गया है, टोटल 1108 कास्ट बना दिए गए, इतने ज़्यादा, मतलब हद रहती है, इतनी सारी बना दिए तो काफ़ी अजीब है। तो देखोगे तो स्टार्टिंग में जो कास्ट सिस्टम था तो वो ऐसा नहीं था। स्टार्टिंग में जो था जब इंडो आर्यंस का टाइम था तो उस टाइम पे चार वर्णास का ही सिस्टम चलता था कि मतलब चार हिस्सों में लोगों को डिवाइड कर दिया जाता था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। मतलब उनके काम के हिसाब से कि अगर कोई ब्रह्म का काम कर रहा है यानी कि दिमाग वाला काम कर रहा है कि किसी को पढ़ा रहा है, कुछ सिखा रहा है, धर्म का ज्ञान दे रहा है, तो उसे हम ब्राह्मण बोलते थे। क्षत्रिय मतलब कोई हाथ का इस्तेमाल कर रहा है, किसी को रक्षा कर रहा है, किसी को बचा रहा है या मार रहा है, मारपीट कर रहा है, तो क्षत्रिय बोलते थे, राजा महाराजा वॉरियर्स वो सब। वैश्य का मतलब होता था जो मनी लेंडर्स, मतलब क्या, जो पेट के पालने के लिए, मतलब उनको कोई मतलब नहीं किसी को बचाने के लिए, वो अपने पेट पालने के लिए, मतलब दूसरों का कोई मतलब नहीं, व्यापारी जो रहते तो वो वैश्या में आते थे। उसके बाद होता था शूद्र, जो पूरी सबका बोझ उठाते थे, जो पैरों की मतलब मतलब जगह लेते थे, मतलब सबसे नीचे दर्जे पे लोग, ठीक है। तो शूद्र मतलब लेबर जो होते जो बोझ उठाने का काम करते हैं, जैसे पैर है तो हमारा शरीर का बोझ ही उठाता है ना पैर, तो वैसे ही जो शूद्र होते हैं वो भी पूरा बोझ उठाने का काम करते हैं, लेबर्स होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से चार हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया था। अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जब बेसिकली 1950 में जो शेड्यूल निकाला गया था कास्ट के लिए बेसिकली निकाला गया था, तो उसमें पता चला कि हमारे इंडिया के अंदर तो 1108 कास्ट है। अब देखो इतनी सारी कास्ट है, तो क्योंकि बहुत सारी कास्ट है, अब इसमें से काफ़ी सारी कास्ट जो है वो शेड्यूलेड कास्ट बनती है। देखो शेड्यूलेड कास्ट का मतलब होता है वो कास्ट जो छोटी मोटी कास्ट होती है, जिसको हम एससी बोलते हैं, ठीक है। ओबीसी का मतलब और एसटी भी होता है, बेसिकली एसटी का मतलब होता है जो शो बेसिकली शेड्यूलेड ट्राइब्स होते हैं, मतलब जो आदिवासी लोग होते हैं, जो छोटी जात के आदिवासी लोग होते हैं वो होते हैं एसटी, ठीक है। आपको नहीं मालूम होगा तो बता दिया मैंने।
तो देखोगे तो 16.6% जो टोटल जितने भी कास्ट है उसमें से 16.6% जो कास्ट है वो शेड्यूलेड कास्ट में आते हैं, यानी छोटी कास्ट के लोग होते हैं। 8.6% जो लोग हैं वो शेड्यूलेड ट्राइब में आते हैं, जो छोटी मोटी जात के जो कास्ट के मतलब मतलब आदिवासी जो लोग होते हैं वो उसके अंदर आते हैं, शेड्यूलेड ट्राइब्स के अंदर, ठीक है। अब इंडिया के अंदर आखिर इतना सारा कास्ट सिस्टम बना कैसे, तो देखो काफ़ी सारे फैक्टर्स है जो रिस्पॉन्सिबल है कास्ट सिस्टम के ग्रोथ के लिए। जैसे सबसे पहला है द इन्फ्लुएंस ऑफ रिलीजन, मतलब क्या कि देखो क्योंकि हमारे इंडिया के अंदर देखोगे तो ज़्यादातर पॉपुलेशन जो है हिंदू है, ठीक है। अब देखोगे हिंदुइज्म के अंदर ही अगर आपको देखने को मिलेगा ये जो कास्ट सिस्टम है, क्योंकि देखो बाकी के जो अलग अलग जो रिलीजन है जैसे मुस्लिम है, इस्लाम है, अब जैसे मुस्लिम में ही देखो तो सबके सब उनका डायलॉग ही रहता है कि हाँ भाई मुस्लिम मुस्लिम भाई भाई, जितने भी मुस्लिम रहते हैं सब बोलते हैं हम मुस्लिम है, वो भी मुस्लिम है, हम भाई भाई है। इस लेकिन हिंदू में क्या होता है कि ऐसा रहता है कि ये भी ये भी पंडित है, मैं भी पंडित हूँ, हम लोग भाई भाई है, ठीक है, ये मैं पंडित हूँ और वो दलित जाति का, वो छोटी जाति का, तो हम दोनों दुश्मन है। मतलब रहते एक ही रिलीजन के, फिर भी उनके अंदर और ज़्यादा मतलब कीड़ा रहता है कि मतलब हम लोग अलग अलग टाइप्स में आते हैं। तो अलग अलग बहुत ज़्यादा मतलब ये क्योंकि इतना ज़्यादा पॉपुलेशन है हिंदुइज्म का, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन होने की वजह से लोगों को अलग अलग कैटेगरीज के हिसाब से डिवाइड कर दिया गया है। तो रिलीजन के इन्फ्लुएंस की वजह से भी कास्ट सिस्टम का काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ होता है। उसके बाद देखो क्योंकि इस उसी के साथ में काफ़ी ज़्यादा बिलीव्स भी रहते हैं, जैसे पंडित लोग रहते हैं तो उनका बिलीव रहता है कि हाँ हम लोग ज़्यादा ऊंची जाति के लोग हैं तो हम छोटी जाति के घर पे पानी नहीं पियेंगे, नहीं तो हम लोग अशुद्ध हो जाएंगे, उनके घर पे शादी नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा खून गंदा हो जाएगा। तो इसकी वजह से ये छूत अछूत की वजह से ही और ये कास्ट सिस्टम ग्रो हो जाता है, ठीक है। दूसरा होता है static social basically rural social structure, यानी क्या कि गांव का जैसे रहता है ना, गांव का देखो को समाज जो रहता है वो काफ़ी ज़्यादा ही कास्ट सिस्टम को मानता है। देखो आप शहर में रहते हो इसलिए आपको लगता है कि हाँ कास्ट सिस्टम क्या होता है, जाति वाति क्या होता है, हम नहीं मानते इसको। गांव में जाओगे, बिहार यूपी वो साइड जाओगे ना, तो वहाँ पर आपको दिखेगा कि अगर गाँव में अगर आप ये में जाते हो बोल दो कि मैं जा रहा हूँ छोटी जाति का कोई चमार जाति की लड़की से जाकर शादी कर लेता हूँ, दलित है उसके साथ शादी करना चाहता हूँ मैं, तो आपके घर वाले आपको बोलेंगे घर से निकल जाए। मतलब क्या कि कास्ट शादी करना है तो अपने कास्ट वाले से, ऊपर वाले से करेगा चलेगा, लेकिन नीचे वाले से नहीं करने देंगे। तो काफ़ी ज़्यादा ही गांव में कास्ट सिस्टम को माना जाता है, तो इसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा कास्ट। उसके बाद देखो तीसरा जो फैक्टर होता है जो रिस्पॉन्सिबल होता है कास्ट सिस्टम के ग्रोथ के लिए, वो होता है लैक ऑफ एजुकेशन। अब देखो ये जो गांव के लोग हैं जो ये मतलब कास्ट सिस्टम को बहुत ज़्यादा बढ़ावा देते हैं, तो क्यों देते हैं? क्योंकि वो उतने पढ़े लिखे नहीं है, उनको उतना पता नहीं है कि मतलब समाज के बारे में कि सारे लोग इक्वल होते हैं, सब के सब तो ह्यूमन ही है। इतनी ज़्यादा एजुकेशन ना होने की वजह से बस उनको तो ये लगता है कि हमारे पूर्वज जो मानता है वो भी हम मानेंगे, कि जब हमारे ख़ानदान में किसी ने छोटी जाति से शादी नहीं की तो हम क्यों करेंगे। तो एजुकेशन की कमी की वजह से जो गांव के लोग होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा मतलब ये सारी चीज़ों को मानते हैं, कास्ट सिस्टम को मानते हैं, अंधविश्वासों को मानते हैं, जिसकी वजह से कास्ट सिस्टम का ग्रोथ होता है इंडिया के अंदर, ठीक है। तो ये तीसरा फैक्टर होता है। चौथा फैक्टर होता है एग्जिस्टेंस ऑफ मेनी रेसेस, यानी बहुत सारी जात पात बहुत ज़्यादा ही हमने डिवाइड कर दिया है, इसकी वजह से भी कास्ट सिस्टम को और ज़्यादा बढ़ावा मिलता है।
कि मतलब कि जैसे कि कि इतनी सारी जात है तो अब हर, हर एक जात को हमने क्या कर दिया, कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया कि ये बड़ी जात वाले हैं, ये छोटी जात वाले, जिसके वजह से कास्ट सिस्टम को बढ़ावा मिल जाता है। कि मतलब ये छोटी जात के लोग हैं, इनसे बात नहीं करनी चाहिए, हम बड़ी जात के लोग हैं तो हम बड़ी कास्ट में आ जाते हैं, ठीक है। तो मतलब एग्जिस्टेंस बहुत सारी मतलब हमारे रेसेस है बहुत सारे, जात बहुत सारी है, ठीक है। उसके बाद देखो बहुत सारे rulers did not enforce uniform customs, यानी कि देखो पहले के टाइम पे जो राजा महाराजा रहते थे तो उन लोग जितने भी उनकी प्रजा रहती थी तो उन सबके साथ वो इक्वली ट्रीट नहीं करते थे। मान लो कि जैसे अगर वो क्षत्रिय है, ठीक है, तो ब्राह्मण लोगों का कोई त्यौहार रहता था या फिर क्षत्रिय का कोई त्यौहार रहता था या फिर वैश्या लोग का कोई त्यौहार रहता था तो उन लोग थोड़ा बहुत ठीक ठाक मना लेते थे। लेकिन अगर कोई शूद्र का मतलब शूद्र लोग जो रहते हैं, जो सबसे छोटी जाति के लोग हैं, फोर वर्णा में नहीं सूत्र, शूद्र है, तो जो शूद्र जो जाति के लोग, कास्ट के लोग जो थे, उनके त्यौहार को उतना ज़्यादा इक्वली नहीं मनाया जाता। ऐसा माना जाता था मतलब कि इनकी अगर हम लोग त्यौहार को मनाएंगे तो हम लोग अशुद्ध हो जाएंगे। तो इसलिए क्योंकि जो राजा महाराजा रहते थे वो खुद ही मतलब ये सारी चीज़ों को बढ़ावा देते थे कि मतलब हम छोटी जाति वालों के साथ भेदभाव करेंगे, उनके त्यौहार को ढंग से नहीं मनाएंगे या फिर उनके जो भी विश्वास है उन चीज़ों को हम नहीं मानेंगे। तो जिसकी वजह से और ज़्यादा ये मतलब ये हो गया और स्ट्रिंग बिलीफ बन गया कि बाकी के जो लोग थे, जो बाकी की प्रजाएँ थी जो बड़ी कास्ट में रहती थी, तो उनको ये लगता था कि हाँ जब राजा नहीं मान रहा तो हम काहे को छोटी कास्ट वाले को मानेंगे। तो इसके लिए भी और क्या मतलब जितने भी रूरल्स रहते थे वो यूनिफॉर्म कस्टम जो भी नियम कानून है वो एक जैसा नहीं रखते थे। कोई छोटा आदमी रहेगा तो उसको अ, मतलब कोई छोटी कास्ट का है तो उसके साथ अलग ट्रीट किया जाता था और बड़ा कास्ट वाले के साथ अलग किया जाता था। उसके बाद the hereditary occupation of the people, और कह सकते हो सबसे बड़ा भी रीज़न था कि मतलब क्या कि देखो अगर मान लो कोई पंडित है और उसका बेटा भी अगर बड़ा होकर पंडित बन जाता है, फिर उसका बेटा भी पंडित बन जाता है, तो ऐसे देखोगे तो जैसे जैसे ये जनरेशन आगे बढ़ती जा रही है तो हर एक आदमी पंडित बनते जा रहा है, यानी एक ही ऑक्यूपेशन कर रहा है। अब वरना के हिसाब से देखो तो ऑक्यूपेशन के हिसाब से ही आपका कास्ट मतलब देखा जाता है कि अगर आप पंडित मतलब पूजा पाठ करते हो तो आप पंडित हो जाओगे। बट क्योंकि ये लगातार ऐसे ही चलते रहा कि पंडित का बेटा भी पंडित बनते गया, राजा का बेटा राजा बनते गया, जिसकी वजह से आगे चल के ये दिमाग में लोगों में बैठ गया कि अगर पंडित के घर पे कोई भी बच्चा पैदा होता है, चाहे वो पंडित हो ना हो, पूजा पाठ करता ना हो, हो सकता है वो रा-, जाकर राजा बन जाए, फिर भी उसे हम ब्राह्मण ही कहेंगे कि वो पंडित ही है, ठीक है, मतलब बर्थ से होने लग गया। तो इस तरह से धीरे धीरे कास्ट सिस्टम का भी ग्रोथ हो गया, क्योंकि बहुत सारा लोग जो है वो ऑक्यूपेशन जो है वो एक अपने पेरेंट्स का लेने लगे, मतलब नेक्स्ट जनरेशन तक पास करते गए कोई भी ऑक्यूपेशन को, ठीक है। तो इसके वजह से भी कास्ट सिस्टम और ज़्यादा ग्रोथ होते गए इंडिया के अंदर। उसके बाद देखो जो अगला फैक्टर है वो है the desire to dominate of the other backward caste. उसके बाद देखो अब gender wise composition of population के बारे में देख लेते हैं कि मतलब बेसिकली कि हम जेंडर के किस हिसाब से किस तरह से हम पॉपुलेशन को डिवाइड करके उनकी स्टडी करते हैं। मतलब कि जैसे हमारे कंट्री के अंदर कितनी फीमेल है, कितनी मेल है, कितनी लड़कियाँ, कितने लड़के हैं, तो उसकी भी हम स्टडी कर सकते हैं उन दोनों को अलग-अलग बांट कर। यानी टोटल मान लो हमारी पॉपुलेशन 121 करोड़ है तो उसमें से कितने करोड़ जो है वो मेल है, कितने करोड़ फीमेल है, ठीक है। तो इसको पता करने के लिए बेसिकली सेंसस काफ़ी सारे किए जाते हैं जेंडर रेशो के लिए, जिसको नापने का तरीका रहता है कि देखो किसी भी एरिया के अंदर एवरेज निकाला जाता है कि हर एक हज़ार लड़के पे ऊपर कितनी लड़कियां हैं। मतलब क्या कि एक हज़ार लड़के के ऊपर नौ सौ चालीस फीमेल्स है, या फिर एक हज़ार लड़के के ऊपर नौ सौ बेसिकली जितने भी फीमेल्स है तो उसको इस तरह से कैलकुलेट किया जाता है। दो हज़ार ग्यारह के सेंसस से पता चला था कि जेंडर रेशो जो है वो बेसिकली टोटल ओवरऑल इंडिया का जो है, मतलब ओवरऑल एवरेज इंडिया का वो है एक हज़ार मेल्स पर नौ सौ चालीस फीमेल्स, यानी कि एक हज़ार लड़के हैं तो उनके पास नौ सौ चालीस लड़कियाँ हैं, ठीक है। तो मतलब ये सेंसस से निकाला गया था। ओवरऑल इंडिया की बात करोगे, लेकिन अगर किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में जाओगे, बिहार में जाओगे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा कम है, और अगर केरला में जाओगे तो बहुत ज़्यादा है वहाँ पर, ठीक है। उधर तो मतलब लड़कियाँ ही ज़्यादा, लड़के ही कम है। तो अलग अलग स्टेट में जाओगे तो वहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, ओके। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक चार्ट दिया गया है जेंडर रेशो इन इंडिया का, मतलब पूरा nineteen ninety one, nineteen hundred one से लेकर टोटल दो सौ, दो हज़ार ग्यारह तक का सेंसस के जितने भी रिकॉर्ड्स आए हैं जेंडर रेशो का, वो सारे यहाँ पर आपको चार्ट में दिया है राइट साइड में। तो देखो यहाँ पर नाइनटीन हंड्रेड वन में बेसिकली जब सेंसस किया गया था तो उस टाइम पे पता चला कि हमारे इंडिया के अंदर एक हज़ार मेल्स पर नौ सौ सेवेंटी टू फीमेल्स है। उसके बाद अगले साल जो है जब दस साल बाद सेंसस किया गया तो और कम हो गया। बेसिकली जैसे जैसे देखोगे टाइम टू टाइम तो ये जो जेंडर रेशियो है वो कम ही होते आया होते आया। बट एक टाइम आया दो हज़ार एक जैसे ही आया, वहाँ से देखोगे तो ये जो जेंडर रेशो अब धीरे धीरे वापस से ऊपर जाने लगा। मतलब क्या देखो नौ दो हज़ार एक तक जो जब दो हज़ार एक में सेंसस किया गया तो पता चला कि जब जो जेंडर रेशो बेसिकली वो नौ सौ थर्टी थ्री हो गया। मतलब बेसिकली दो हज़ार एक से पहले जब नाइनटीन नाइन्टी वन में जब सेंसस किया गया था तो उस टाइम पता चला कि बाप रे ये तो एकदम कम हो चुका है, नौ सौ नाइन्टी ट्वेंटी सेवन तक पहुंच गया है जेंडर रेशो, बहुत बेकार हालत हो गई थी। तो फिर गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे ध्यान दिए, काफ़ी सारी योजना लाई कि मतलब कि लड़कियों को बचाओ, लड़कियां पढ़ाओ, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें की ताकि जेंडर रेशो में थोड़ा बहुत बढ़ावत हो, नहीं तो लड़कियां कम पड़ जाएगी। तो फिर बाद में जब दो हज़ार ग्यारह एक, एक, एक में सेंसस किया गया दस साल बाद, तो पता चला नौ सौ नौ थर्टी थ्री मतलब लड़कियां हो गई है जेंडर रेशो के हिसाब से। फिर अगले साल जब दो हज़ार ग्यारह में सेंसस किया गया तो पता चला कि एक हज़ार मेल्स पर नौ सौ चालीस फीमेल्स है। तो इसी तरह से जैसे ही दो हज़ार एक आया तब धीरे धीरे बढ़ने लग गया, और आज के जो सेंसस अगर देखोगे तो ये एक हज़ार को पार कर चुकी है लड़कियों की, मतलब जेंडर रेशो के अंदर, कि मतलब एक हज़ार फीम एक हज़ार मेल्स पर एक हज़ार से ऊपर हो गई है लड़कियाँ, ठीक है। तो ये बेसिकली सेंसस के बारे में था कि मतलब जेंडर वाइज हम किस तरह से कॉम्पोजिशन करते हैं पॉपुलेशन का, ठीक है। अब देखो यहाँ पर और भी काफ़ी सारी चीज़ें बताई गई है कि देखो आपको दो हज़ार एक में ये तो चीज़ दिख रही है कि देखो जेंडर रेशो जो है वो हर साल बढ़ते आ रहा है अब दो हज़ार एक से, बट अगर आप चाइल्ड जेंडर रेशो देखोगे, यानी कि मतलब बेसिकली चाइल्ड जेंडर रेशो का मतलब होता है छः साल से नीचे के जो बच्चे होते हैं उनको चाइल्ड जेंडर रेशो बोला जाता है। तो देखो अगर उसको आप देखते हो तो वो काफ़ी ज़्यादा देखोगे तो और कम हो गया, बढ़ने के बजाय में और ज़्यादा ये कम हो गया। बेसिकली कम कैसे हो गया तो देखो अगर आप दो हज़ार एक से पहले अगर देखते हो, मतलब 1991 का सेंसस के हिसाब से देखते हो, तो वहाँ पर आपको दिखेगा कि चाइल्ड जेंडर रेशो जो था वो 927 था, मतलब 1000 बच्चे हैं, छोटे-छोटे लड़के हैं, तो उसमें ये 927 लड़कियाँ हैं छोटी-छोटी, ठीक है, नौ छः साल से पहले की बच्चियाँ, ठीक है। बट जब 2001 में सेंसस किया गया तो उस टाइम पता चला कि ये तो और कम हो गया, ये बढ़ने के बजाय चाइल्ड जेंडर रेशो और कम हो गया। मतलब क्या कि ल-, जो घर वाले हैं वो या तो अपने बच्चों को मार दे रहे हैं या फिर वो अपने घर बच्चों का ध्यान नहीं रख पा रहे, जिसकी वजह से बीमारियों से मर जा रहे हैं। तो जब 2001 में सेंसस किया गया तो पता चला कि जो चाइल्ड जेंडर रेशो है उसमें लड़कियों की जो गिनती है वो सिर्फ 614 ही है। तो मतलब चाइल्ड जेंडर रेशो की काफ़ी ज़्यादा कम हो गया 2001 में। तो आपको याद रखना है, एमसीक्यू में आ सकता है। अब देखो यहाँ पर क्या-क्या रीजंस है जिसके वजह से ये जो जेंडर रेशो है बेसिकली इतना कम होते आया है टाइम टू टाइम कि हम देख रहे हैं कि नाइनटीन, 1901 से देखोगे तो 2001 तक आते आते ये बहुत ज़्यादा कम हो गया, और 2001 के बाद भी अगर देखोगे तो चाइल्ड जेंडर रेशो बहुत ज़्यादा कम हो गया। तो आखिर ऐसा क्या है कि मतलब जेंडर रेशो इतनी ज़्यादा कम होते जा रहा है, लड़कियां गिनती में क्यों कम होती जा रही है और अब क्यों बढ़ रही है, ठीक है। अभी देखोगे इस बार का सेंसस में तो लड़कियाँ बढ़ चुकी है, तो क्यों बढ़ गई, ठीक है। तो रीज़न देखो क्या क्या है। सबसे पहला रीज़न है कि preference for male child in Indian society. देखो हर एक इंडिया में देखोगे या फिर कहीं भी देखोगे तो ज़्यादातर लोगों का क्या रहता है कि लड़का होगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, कि बुढ़ापे का सहारा रहेगा, और लड़की रहेगी तो, तो अपने ससुराल चली जाएगी। तो इसलिए लोग चाहते हैं कि हमारे घर पे लड़का ही हो, और दहेज देने का भी टेंशन नहीं रहेगा, उल्टा दहेज मिलेगा। तो पहले ये रहता है। उसके बाद दूसरा प्रॉब्लम ये रहता है बेसिकली कि प्रैक्टिस ऑफ फीमेल फोर्टिसाइड। मतलब क्या कि अगर मान लो किसी को पता चल जाता है कि अरे ये क्या मेरी पत्नी के पेट में तो लड़की पैदा हो गई है, मतलब लड़की पल रही है, तो डॉक्टर को बोल के क्या करेगा, वो पेटी में बच्चे को मार देगा, जिसको नहीं बोलते बच्चा गिरा देते, तो पेटी में बच्चे को मार देते हैं। तो फीमेल फोर्टिसाइड मतलब क्या, बच्चा जो पेट में अभी है, अभी एम्ब्रियो है तो उसी में मार देते हैं उसे। उसके बाद high infant mortality rate of females, जैसे 2001 कई सेंसस में देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा ही जो चाइल्ड जेंडर रेशो कम हो गया था, 614 ही है। तो बेसिकली क्यों हुआ, क्योंकि देखो जब भी बच्चे पैदा हो जा रहे हैं, मान लो लड़की पैदा हो गई अभी 6-7 महीने की है, और लोग जो है उसे मार दे रहे, जानबूझ के मार दे रहे या फिर गलती से मर जा रही है, मतलब बीमारी से मर जा रही है। मान लो कोई गरीब घर का है और उसके पास उतने पैसे नहीं है उसे खाना पीना खिलाने के, जिसकी वजह से वो बीमारियों से मर जा रही है। तो मतलब देखोगे तो काफ़ी सारी चीज़ें रहती है, प्रॉब्लम रहती है कि उतने पैसे, मान लो बच्ची बीमार हो गई और पैसे नहीं है उसका इलाज करवाने का, जिसकी वजह से बच्चियाँ मर जाती है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट फीमेल्स का बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और वो, वो मर जाते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से जेंडर रेशो में कम हो जाती है गिनती उनकी। उसके बाद होता है malnutrition of female specially among the poor families. वही कि मतलब उनके पास उतने पैसे नहीं रहते गरीब घर में कि अपने बच्चों की जितनी भी ज़रूरत है या फिर उनके सेहत का ही ध्यान ना रख पाते। तो मतलब कि अगर मान लो बच्चा बीमार हो गया तो उसको ठीक करवाने के लिए डॉक्टर के पास जाने के लिए उतने पैसे नहीं है, या फिर बच्चे को मान लो कि उतना ढंग से खान पान पे ध्यान नहीं दिया जाता है, सही टाइम पे दूध नहीं मिलता है उसे, या फिर दवाइयाँ ढंग से नहीं मिल पाती है, जिसकी वजह से वो बच्चा मर जाता है फीमेल, ठीक है। तो इसकी वजह से भी बच्चे जो होती है, जो फीमेल बच्ची होती है वो माल न्यूट्रिशन की वजह से भी मर जाती है, जिसकी वजह से जेंडर रेशो में कम हो जाते हैं। ओके, तो इस तरह से हम जेंडर वाइज कंपोजिशन करते हैं पॉपुलेशन का। अब मैं भी आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। अब देखो लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी के बारे में देख लेते हैं। देखो हमारे कंट्री के अंदर, पहले मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि देखो कंट्री के, हमारे इंडिया के अंदर एक से ज़्यादा भाषाओं का इस्तेमाल किया जाता है। टोटल एक हज़ार बेसिकली एक से एक हज़ार छः सौ चौदह ऐसा कुछ लैंग्वेजेस है, मतलब काफ़ी ज़्यादा भाषाएँ हैं जो हमारे इंडिया के अंदर बोली जाती है। अब इतनी सारी भाषाएँ हैं तो इसके वजह से भी हम लोगों को डाइवर्सिफाई कर देते हैं। जैसे क्या कि ये देखो ये तेलुगु बोलता है, ये मराठी बोलता है, ये भोजपुरी में बात करता है, तो नहीं हम लोगों को बांट देते हैं उनके लैंग्वेज के हिसाब से भी। कई कई जगह पर हम स्टेट्स को भी बांट देते हैं लैंग्वेज के हिसाब से। मतलब क्या कि ये जो स्टेट है तेल, जैसे अब तमिलनाडु है तो वहाँ पर लोग जो है वो तेलुगु में बात करते हैं, तमिल में बात करते हैं। और जैसे उड़ीसा है या फिर बंगाल है तो वहाँ पर बंगाली में बात की जाती है। तो मतलब ऐसे लोगों के लैंग्वेज के हिसाब से हम लोगों को बांट देते हैं। बिहार है तो वहाँ पर भोजपुरी में बात की जाती है, महाराष्ट्र यहाँ पर मराठी में बात की जाती है। तो देखो तो लैंग्वेज के हिसाब से हम लोगों स्टेट्स को बांट देते हैं, लोगों को बांट देते हैं। तो हम लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी भी कर देते हैं, लैंग्वेज के हिसाब से लोगों को बांट देते हैं, डाइवर्सिफाई कर देते हैं, ठीक है। तो देखो यही सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है कि देखो हमारा टोटल लैंग्वेज देखोगे कंट्री के अंदर तो ये सोलह सौ फिफ्टी टू लैंग्वेजेस है, मतलब इतनी टोटल लैंग्वेज है इंडिया के अंदर, जिसके अंदर डायलेक्ट्स भी मिक्स है, ठीक है। अब इसमें से बाईस जो लैंग्वेज है इसको हमने ऑफिशियल कगार दिया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा कि ये मतलब बाईस जो लैंग्वेजेस है वो ऑफिशियल लैंग्वेजेस है। और इनमें से ही कुछ तीन सौ पचास लैंग्वेजेस है जो सबसे बड़ी लैंग्वेजेस में गिना जाता है, ठीक है। तीन सौ पचास ऑफिशियल नहीं है, ये बेसिकली बड़ी लैंग्वेजेस में गिना जाता है, ठीक है, मतलब थोड़ी बाकी लैंग्वेजेस से बड़ी बड़ी। अब टपोरी लैंग्वेज जो है अपन क्या कर रहा है तो ये सारी इसमें नहीं आती। अब जैसे हिंदी है या फिर मराठी है तो ये सारी लैंग्वेजेस के अंदर आती है, ठीक है। अब देखो बेसिकली हमारा जो इंडिया है उसके अंदर देखोगे तो कोई भी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है हमारे कंट्री का। क्यों नहीं है तो देखो बेसिकली इसके लिए काफ़ी सारे झगड़े हुए थे, मैंने आपको बताया था, बट अभी भी आपको थोड़ा बहुत आपको वापस रिवाइज करवा दूंगा क्यों हमारे इंडिया का कोई भी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। तो बेसिकली हमारा जो कंट्री है इंडिया वो थ्री लैंग्वेज पॉलिसी को फॉलो करता है। अब ये थ्री लैंग्वेज पॉलिसी क्या है तो आगे आपको बताता हूँ वो क्या है, आपको समझ आ जाएगा। ओके, सो देखो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताई गई है कि देखो फोर फैमिली से लैंग्वेज से जहाँ से हमारी जितनी भी ये लैंग्वेज है एक हज़ार छः सौ फिफ्टी टू लैंग्वेजेस, तो ये सारी बनी हुई हैं। मतलब क्या कि देखो अब जैसे संस्कृत है तो संस्कृत से काफ़ी सारी लैंग्वेजेस बनी है, मतलब जैसे हिंदी वही से बना है, मराठी भी वही से बना है। तो मतलब देखोगे तो एक ही लैंग्वेज से बाकी सारी लैंग्वेजेस टूट टूट के मतलब इधर उधर करके, अब जैसे हिंदी है तो उसी से टपोरी लैंग्वेज बन गया कि अपन क्या कर रहे हैं। तो मतलब देखोगे तो वही लैंग्वेज का डायलेक्ट धीरे धीरे होते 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 दूसरी लैंग्वेजेस भी बन जाती है। तो ऐसे ही काफ़ी सारे लैंग्वेज की फैमिली से जहाँ से हमारे कंट्री की जितनी भी मतलब ज़्यादातर लैंग्वेजेस है वो बनी है। तो चार टोटल फैमिली से लैंग्वेज की, सबसे पहला है Indo Aryan family of language. Indo Aryan कौन है तो बार बार बताने की ज़रूरत नहीं, मैं आपको हर बार बचा, बता चुका हूँ। तो देखो इनकी जो लैंग्वेजेस थी बेसिकली ये जो इंडो आर्यंस थे इनसे ही काफ़ी सारी लैंग्वेजेस बनी है और हमारे इंडिया की सेवेंटी टू परसेंट जो लैंग्वेज है, भाषाएँ है, वो इनसे ही बनी है। जितने भी ऊपर के पार्ट के जो भाषाएँ हैं जैसे कि हिंदी, मराठी, तेलुगु, उर्दू, संस्कृत, ये जितने भी लैंग्वेज है, पंजाबी, सिंधी, कश्मीरी, मतलब जितने भी ऊपर की भाषाएं हैं वेस्टर्न और सा-, ऊपर हमारे नॉर्थ के जो जितने भी भाषा है वो सब यही से बनी है, ठीक है, इंडो आर्यन फैमिली से ही बनी है। ओके, और दूसरा जो फैमिली है वो है द्रविडियंस फैमिली ऑफ लैंग्वेज। तो द्रविडियन भी कौन है आपको बताने की ज़रूरत नहीं, आपको पहले ही पता है। तो देखो ये जो द्रविडियंस है, क्योंकि ये आपको पता है कि ये जो थे वो नीचे चले गए थे, साउथ में चले गए, तो जितनी भी साउथ की लैंग्वेजेस है, ये मतलब तमिल, तेलुगु, कन्नाडा, बेसिकली ये सारी जो लैंग्वेजेस है वो इनकी वजह से बनी है, द्रविडियन फैमिली ऑफ लैंग्वेजेस से, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा जो 25% जो लैंग्वेज है, टोटल पॉपुलेशन जो प-, लैंग्वेज बोलती है, तो इसमें से 25% जो भाषाएं है वो इस फैमिली से बनी है, द्रविडियन फैमिली ऑफ लैंग्वेजेस, ठीक है। उसके बाद होता है Sino Tibetan family of language. Basically ये देखोगे तो ये पहाड़ी इलाके जो रहते हैं, जैसे अब नेपाल साइड जो है, बिहार का जो वेस्ट साइड है, जो चाइना साइड में बेसिकली, जैसे नेपाली लोग का भाषा रहता है ना चिंग चुंग हुआ, वो वैसा वो सारे जो लैंग्वेजेस है वो यहाँ से बनती है, ठीक है। कि मणिपुर, त्रिपुरा, लद्दाख, ए, लद्दाख, शेरपा, ये सारी जो बेसिकली ल-, लद्दाखी, ये सारी जो भाषाएँ है जो बेसिकली देखोगे चाइनीज़ टाइप में रहते हैं। तो चाइनीज़ टाइप इसलिए रहते हैं क्योंकि देखो हमारा जो नॉर्थ का जो ईस्ट वेस्ट ईस्ट वाला जो पार्ट है, बेसिकली चाइना साइड वाला जो पार्ट है, तो वो काफ़ी ज़्यादा चाइना के कांटेक्ट में रहता है, जिसकी वजह से वहाँ की काफ़ी सारी भाषाएं जो है वो इंडिया में थोड़ी थोड़ी आती रही थी पहले के टाइम पे, जिसके वजह से ये जो Sino Tibetan family of language है वो भी काफ़ी सारी लैंग्वेजेस हमारे इंडिया के अंदर बनाई है। जितने भी मतलब बिहार के जो ईस्ट साइड में है, पा-, चाइना के साइड में जो एरिया है, वहाँ पर ये लैंग्वेजेस का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे नेपाल में ही है, ठीक है। तो ये सारे basically Sino Tibetan family of language, इससे भी काफ़ी सारे लैंग्वेजेस बनी है। उसके बाद होता है ऑस्ट्रिक, ठीक है। अब ये ऑस्ट्रिक क्या है तो देखो बेसिकली ये एक कह सकते हो एक ग्रुप है काफ़ी सारे भाषाओं का, जो आप कह सकते हो आदिवासियों का रहता है, ठीक है, जिसको हम ऑस्ट्रो और एशियाटिक फैमिली ऑफ लैंग्वेज बोलते हैं, मतलब दो हिस्सों में डिवाइडेड है। कि देखो इसके अंदर बहुत सारे लैंग्वेजेस आते हैं, मोन केबर ग्रुप, मतलब बहुत इत-, मतलब कोल ग्रुप के भी भाषा इसी के अंदर आते हैं। मुंडा जो रहते हैं उनका बेसिकली मा-, भाषा का नाम मुंडेरी रहता है। तो काफ़ी सारी भाषाएं हैं जो आदिवासियों की रहती है वो ऑस्ट्रिक से बनी है, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गया होगा, ओके। अब देखो आपको वापस से आपको बता देता हूँ, देखो अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि देखो हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसने 22 लैंग्वेजेस जो थे जिनको बेसिकली ऑफिशियल का कगार दिया है कि मतलब ये जो 22 लैंग्वेजेस है ये ऑफिशियल है। तो कौन से कौन से, तो देखो यहाँ पर मेजर लैंग्वेजेस बताए गए कि ये जो बेसिकली लैंग्वेजेस है ये टोटल ये 22 लैंग्वेज, लैंग्वेजेस है जिनको ऑफिशियल बताया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर आपको ये 9 दिख रहे हैं और बाकी के यहाँ पर 22 है, ठीक है। तो टोटल यहाँ पर 22 लैंग्वेजेस जो है वो ऑफिशियल कगार किए दिए गए। इसके अंदर सारे लैंग्वेजेस आते हैं, ओरिया, ब-, मिन-, मणिपुरी, मतलब बहुत सारे, मराठी भी अपना इसके अंदर ही आता है।
अब देखो यहाँ पर एक स्टेटिस्टिक दिया गया है, बेसिकली दिया गया डाटा कि मतलब पूरे हमारे कंट्री के अंदर जो जितने भी लैंग्वेजेस है, 22 लैंग्वेजेस है, तो वो कौन कौन कितनी परसेंट पॉपुलेशन जो है वो कौन सी लैंग्वेजेस को बोलती है, ठीक है।
22 के 22 यहाँ पर डाटा नहीं दिया गया, सिर्फ उनमें से 10 ऑफिशियल लैंग्वेजेस के बारे में डाटा दिया गया ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। तो देखो हिंदी जो है सबसे ज़्यादा बोली जाती है, 41.3% जो लोग हैं वो हिंदी में बात करते हैं। सेकंड नंबर पे बंगाली आता है 8.11%, उसके बाद थर्ड नंबर पे आता है तेलुगु एंड फोर्थ नंबर पे आता है मराठी। मराठी फोर्थ नंबर पे बताता हूँ क्यों आता है। देखो मराठी इसलिए फोर्थ नंबर पे आता है क्योंकि देखो महाराष्ट्र की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, पहली बात तो ये, और पॉपुलेशन ज़्यादा होने की वजह से ऑटोमेटिकली ही ये इसके अंदर फोर्थ नंबर पे आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा और इसके अंदर अगर मान लो आधे भी अगर बोल देते हैं मराठी में तो काफ़ी एक बड़ा नंबर हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर बेसिकली 9-10 करोड़ की बात है, 10 करोड़ पॉपुलेशन है, तो बहुत ज़्यादा परसेंट जो लोग हैं वो बोलते हैं मराठी में, क्योंकि टोटल जितने भी महाराष्ट्र के लोग हैं देखो तो आधे से ज़्यादा मराठी में ही बात करते हैं, तो इसलिए मराठी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बोली जाती है, तो ये फोर्थ नंबर पे पहुँच जाता है। उसके बाद होता है तमिल, उसके बाद होता है उर्दू, बाकी का फिर ऐसे लैंग्वेजेस आती है, ठीक है। तो यहाँ पर डाटा है, ये आपको पेपर में उतना ज़्यादा आने के चांसेस नहीं रहते, बट फिर भी आपको पहले और बीच के कुछ याद रख लेना चाहिए, और मराठी याद रख लो मराठी का कितना है, ठीक है, और फर्स्ट और लास्ट याद रख लेना चाहिए, ठीक है। ओके, अब देखो यहाँ पर आगे क्या बताया गया है कि देखो अभी के टाइम से लेकर पहले के टाइम पे जब तक हम आज़ाद नहीं हुए थे तो उस टाइम पे काफ़ी सारे स्टेट्स थे जिनको हमने लैंग्वेज के बेसिस पे डिवाइड कर दिया था। मतलब क्या कि रहता है ना, जैसे अब हरियाणा और पंजाब का ही हुआ था कि ह-, पंजाब जो था उसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया, पंजाब को अलग कर दिया गया और उसी में से हरियाणा को अलग कर दिया गया। क्यों किया गया था तो काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट है, और बेसिकली उनको करने का बेसिस ये था कि देखो एक साइड में रहते थे जो हरियाणवी बोलते थे, ठीक है, उनका लैंग्वेज हरियाणवी था, और एक साइड में लोग थे जो पंजाबी बोलते थे। तो लैंग्वेज के हिसाब से हमने दो स्टेट्स बना दिए गए और उसका नाम भी सेम ही रख दिया, कि मतलब उनके लैंग्वेज के हिसाब से कि जो पंजाबी बोलते हैं उसको पंजाब में रख दो और जो हरियाणवी बोलते हैं उन्हें हरियाणा में रख दो। तो ऐसे ही हमारा अगर देखोगे तो जो हमारा मतलब बेसिकली महाराष्ट्र है तो ये भी पहले देखोगे तो गुजरात के साथ मिक्स था, जिसको हम टोटल बॉम्बे बोलते थे, ठीक है। बॉम्बे मतलब ये नहीं कि खाली वो मुंबई आता है, बॉम्बे मतलब पूरा महाराष्ट्र और गुजरात आता था पहले के टाइम पे। तो बाद में इसको दो हिस्सों में डिवाइड करके गुजरात और मतलब महाराष्ट्र कर दिया गया था। मतलब जो मराठी बोलते हैं उनको महाराष्ट्र और जो मतलब गुजराती बोलते थे उनको गुजरात कर दिया गया था उनके लैंग्वेज के हिसाब से। ओके, तो यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है कि देखो इंडिपेंडेंस के अगर पहले देखोगे कि मतलब इंडिपेंडेंस के पहले कौन सा स्टेट था जिसको हमने पहली बार मतलब लैंग्वेज के हिसाब से बांटा था, तो वो था ओडिशा। ओडिशा को हमने बेसिकली लैंग्वेज के हिसाब से बांटा था जब हम आज़ाद नहीं हुए थे, ठीक है। और अगर आज़ादी के बाद का देखोगे तो आंध्र प्रदेश जो है उसको लैंग्वेज के हिसाब से हमने दो हिस्सों में तोड़ा था, ठीक है। आंध्र प्रदेश जो है वो बना है तो वो दो हिस्सों में टूट के बना है, तो लैंग्वेज के हिसाब से बनाया गया था पहला, मतलब बोल सकते हो आज़ादी के बाद का। और आज़ादी के पहले का जो है वो उड़ीसा है, ठीक है। अब देखो हमारा जो कंट्री है उसका ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है, ये आपको पेपर में पूछ सकता है। तो देखो आपको याद रखना है ऐसे देखोगे तो हमारा कंट्री का कोई भी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। हमारी कंट्री जो है वो थ्री लैंग्वेज पॉलिसी को फॉलो करती है। थ्री लैंग्वेज पॉलिसी देखो क्या कहता है। थ्री लैंग्वेज पॉलिसी बेसिकली ये कहता है कि देखो अगर आप चाहते हो कि मतलब अगर आप मान लो महाराष्ट्र में रहते हो और अगर आप चाहते हो कि मेरे को मतलब बेसिकली मेरा एक ऑफिशियल लैंग्वेज होना चाहिए, जैसे आप महाराष्ट्र में आप चाहते हो मराठी हमारी लैंग्वेज होनी चाहिए ऑफिशियल, तो आप रख सकते हो, बट आपको थ्री लैंग्वेज पॉलिसी का इस्तेमाल करना है। बेसिकली थ्री लैंग्वेज पॉलिसी क्या कहता है कि देखो एक तो आप जो ऑफिशियल रखना चाहते हो वो मतलब पहला मराठी, उसके बाद आपको दो ऑप्शन में रखने होंगे, यानी क्या एक हिंदी और एक इंग्लिश, आपको कंपलसरी वो रखना ही होगा। मतलब क्या कि देखो अगर आप महाराष्ट्र के अंदर किसी से बात करना चाहते हो तो आप मराठी में बात करो, और अगर आप महाराष्ट्र से बाहर किसी से बात करते हो, मान लो पंजाब में जाकर बात करते हो, तो वहाँ पर आप मराठी में बात नहीं कर सकते। वहाँ पर आप इन बाकी के जो दो लैंग्वेजेस है यानी हिंदी नहीं तो इंग्लिश, इन दोनों में से किसी एक का इस्तेमाल करना होगा। यानी आपके बेसिकली तीन लैंग्वेजेस का आपको इस्तेमाल करना होगा, हिंदी नहीं तो इंग्लिश फिर बाहर जाकर, क्योंकि उनको मराठी नहीं आएगा ना। मान लो कोई तेलुगु बोल रहा रहेगा तमिलनाडु से आकर, तो ज़रूरी थोड़ी आपको तेलुगु समझ आए, तो ऐसे टाइम पर उनको हिंदी नहीं तो इंग्लिश का इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि आपको समझ आए। तो इसलिए थ्री लैंग्वेज पॉलिसी का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, तो वैसे ही हमारे इंडिया का कोई भी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। बेसिकली देखो तो बिल पास किया गया था पहले के टाइम पे कि मतलब हिंदी को हम ऑफिशियल कर देते, ज़्यादातर हिंदी बोलते तो, लेकिन बाद में क्या हुआ कि जो साउथ के लोग जो थे, नीचे के जो लोग थे, उनको हिंदी उतनी आती नहीं थी। सबके देखोगे तो ज़्यादातर जो लोग थे वहाँ पर वो हिंदी बोल नहीं पाते थे। एक टाइम पर वो इंग्लिश ज़्यादा अच्छा बोल लेते थे, ठीक है। हिंदी उनको आती नहीं थी, नहीं तो वो चाहते थे हमारा रीजनल जो लैंग्वेज है तेलुगु तमिल उसको रख दो, नहीं तो इंग्लिश को रख दो। उनको हिंदी नहीं आती थी, जिसकी वजह से उन्होंने काफ़ी प्रोटेस्ट किया। बाद में बिल को कैंसिल कर दिया गया कि नहीं हम लोग अब हिंदी नहीं रखेंगे, अब हम लोग इंग्लिश रखेंगे, इंग्लिश को ऑफिशियल कर देते। लेकिन बाद में फिर जो ऊपर वाले थे, अब जैसे बिहार के लोग थे, तो उन लोग बोलते अरे हम लोग अंगूठा छापे लोग हैं, हमको कैसे मतलब बेसिकली देखोगे तो ऊपर के लोग को उतना ज़्यादा इंग्लिश नहीं आता था, उनको हिंदी ज़्यादा अच्छा लगता था, तो इसलिए फिर ऊपर वाले प्रोटेस्ट करने लगे। तो इसीलिए जो गवर्नमेंट ही उन्होंने थ्री लैंग्वेज पॉलिसी ला दी, तेल लेने के दोनों की बात नहीं सुनेंगे, जिसको रखना है बेसिकली स्टेट के ऊपर ही रख दिया। फिर बाद में कि बेसिकली कि आपको अपना एक लैंग्वेज सिलेक्ट कर देना है, थ्री लैंग्वेज पॉलिसी दे रहे हैं कि अगर आप महाराष्ट्र में आपको मराठी बोलना है तो मराठी में बोलिए, लेकिन अगर आप बाहर किसी स्टेट से बात करते हो तो आपको हिंदी नहीं तो इंग्लिश में बात करनी होगी, ठीक है। तो मतलब बेसिकली काफ़ी प्रोटेस्ट हुए थे, झगड़ा झगड़ी हुई थी, जिसके बाद ये किया गया था कि मतलब कोई भी लैंग्वेज जो होगा वो ऑफिशियल नहीं रहेगा इंडिया का, सारी लैंग्वेजेस हमारे बोल सकते हो, कोई भी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है इंडिया का, ठीक है। जैसे रिलीजन कोई नहीं है ऑफिशियल, वैसे ही कोई भी लैंग्वेज भी नहीं है हमारा ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है। उसके बाद देखो official language of the state, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि हमारा स्टेट जो बेसिकली देखो जो हमारा पार्लियामेंट है उसने एक बिल पास किया कि मतलब देखो इतना सारा झगड़ा झुगड़ी हो रहा है, इसलिए काम करते हैं हम लोग क्या कि जितने भी स्टेट्स है अगर आप ऑफिशियल लैंग्वेज रखना चाहते हो, तमिलनाडु से बोला गया आप क्या ऑफिशियल लैंग्वेज रखना चाहते हो, वो बोलता है मेरे को तमिल रखना है, ठीक है, तमिल में सारा हमारा बोलने चाहिए।
तो वो बोला ठीक है रख लो, अगर आप तमिलनाडु में हो, अगर आप बात करना चाहते हो किसी से तो आप रख सकते हो, आप तमिल में बात करो, लेकिन आपको थ्री लैंग्वेज पॉलिसी का इस्तेमाल करना है कि आप तमिल में तो बात करोगे ही, लेकिन अगर आप तमिलनाडु से बाहर किसी से बात करते हो, मान लो आप जाते हो केरला में बात करने या फिर आप जाते हो महाराष्ट्र में बात करने, तो ऐसे टाइम पर आपको इंग्लिश नहीं तो हिंदी का इस्तेमाल करना होगा। मतलब आपके पास तीन लैंग्वेजेस होनी चाहिए, एक आप जो रीजनल लैंग्वेज रखना चाहते हो वो, और एक हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। तो ये बाकी के दो लैंग्वेज आपके पास रहने चाहिए, तो बेसिकली ताकि बाहर वाले भी समझे ना आप बोल क्या रहे हो, ठीक है। तो इस तरह से ऑफिशियल लैंग्वेज जो है स्टेट का वो भी देखो थ्री लैंग्वेज पॉलिसी को फॉलो करते हैं। सो मे बी ये लैंग्वेज के हिसाब से हम किस तरह से डिवाइड करते हैं आपको समझ आ गया होगा। अब देखो रीजनल वेरिएशन किस तरह से हो जाता है, ठीक है। रीजनल वेरिएशन का मतलब क्या है, जैसे हम नहीं बोलते साउथ वाले जो होते हैं वहाँ पर लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा, वहाँ पर लोग ज़्यादा पढ़े लिखे रहते हैं, और जो नॉर्थ वाले जो लोग हैं, ऊपर के लोग जो है, वहाँ पर लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा कम है, बर्थ रेट बहुत ज़्यादा है वहाँ पर। तो इस तरह से देखो तो हम रीजन के हिसाब से लोगों को बांट देते हैं कि ये वाले जो लोग होते हैं, जैसे बिहार के लोग जो होते हैं वो उतने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, महाराष्ट्र के लोग जो होते हैं वहाँ पर लिटरेसी रेट ज़्यादा, गुजरात में देखोगे ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है। तो ऐसे देखोगे तो हम रीजन के हिसाब से भी ज-, कुछ चीज़ों को डिवाइड कर देते हैं। तो इस तरह से हम रीजनल वेरिएशन भी कर देते हैं रीजन के हिसाब से कि ये वाला रीजन ज़्यादा डेवलप्ड है, ये वाला रीजन कम डेवलप्ड है, ये रीजन में ये है, वो रीजन में वो है। तो हम रीजन के हिसाब से भी लोगों को डिवाइड कर देते हैं। तो देखो यहाँ पर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है कि देखो हमारे टोटल अगर कंट्री के अंदर देखोगे इंडिया के अंदर तो 29 स्टेट्स है और 7 यूनियन टेरिटरीज है। देखो यूनियन टेरिटरी क्या होता है तो अभी उतना ज़रा टाइम नहीं कि मैं आपको वापस से बताऊँ इसको, मैं पहले ही बता चुका, आपको याद है भी यूनियन टेरिटरी क्या होता है, और नहीं याद होता है तो टेंशन मत लो, जाओ गूगल पे सर्च मारो, आपको आराम से मिल जाएगा। वैसे तो आपको 7 यूनियन टेरिटरी होती है जिसमें दिल्ली भी आता है, ठीक है, दिल्ली हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, तो वो सारी चीज़ें आती है, ठीक है, यूनियन टेरिटरी के अंदर। तो देखो 7 यूनियन टेरिटरी और 29 स्टेट्स हैं हमारे। अब देखो इतने सारे स्टेट्स हैं हमारे पास और इतने सारे यूनियन टेरिटरीज हैं, जिसके वजह से अब महाराष्ट्र का कोई आदमी रहता है, जैसे मान लो महाराष्ट्र में कोई लड़का है तो वो अलग तरीके से रहता है, उसका बेसिकली वो अलग तरीके से अपनी ज़िंदगी को जीता है, उसका कल्चर अलग रहता है, उसके पास जो रिसोर्सेज रहते हैं, जैसे महाराष्ट्र में लोग वड़ा पाव खाते हैं और वहीं पे तमिलनाडु में जाओगे तो वहाँ पर लोग इडली डोसा खाते हैं। तो अलग-अलग जगह पे तो जाओगे तो वहाँ पर आपको अलग-अलग वेरिएशंस देखने को मिलते हैं। तो इसी को हम रीजनल वेरिएशन बोलते हैं कि मतलब अलग-अलग रीजन के हिसाब से भी हमको वेरिएशन दिखते हैं, अलग-अलग स्टेट के हिसाब से भी वेरिएशन दिखते हैं, और साथ ही में एक ही स्टेट के अंदर हमको अलग-अलग जगह के हिसाब से भी दिखते हैं। जैसे महाराष्ट्र के अंदर ही अगर मान लो मुंबई में जाते हैं तो वहाँ पर लड़कियाँ जो होगी वो हाफ पैंट पहन के घूम रही रहेगी, और अगर महाराष्ट्र में अगर आप किसी गाँव में जाओगे, नागपुर किसी गाँव में चले जाओगे, पुणे में चले जाओगे और किसी गाँव एरिया में, तो वहाँ पर देखोगे लड़कियाँ जो है वो साड़ी नहीं तो मतलब रहता है सूट वूट पहन के मतलब रहेगी, तो मतलब वैसे डिजाइन में नहीं रहेगी। तो वहाँ पर कल्चर एक ही स्टेट के अंदर भी आपको दिखेगा कि और वेरिएशन दिखते हैं।
अब बेसिकली ये कौन से कौन से रीजनल वेरिएशन जो होते हैं वो हमको दिखते हैं हमारे अलग अलग रीजन्स के अंदर। तो काफ़ी सारे हैं जितने भी रीजनल वेरिएशन दिखते हैं तो देखते हैं। तो देखो सबसे पहला होता है लिटरेसी का, कि देखो अलग अलग स्टेट के अंदर हमको अलग अलग लिटरेसी रेट दिखता है, किसी स्टेट में दिखता है ज़्यादा है, किसी में कम है। जैसे बिहार में देखो लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा कम है, और अगर महाराष्ट्र में जाते हो या फिर गोवा में जाते हो तो वहाँ पर देखोगे तो मतलब लिटरेसी रेट काफ़ी ठीक ठाक है। और अगर सबसे ज़्यादा का बात करो तो केरला में सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है, वहाँ पर लोग ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं, ठीक है। तो लिटरेसी का भी देखोगे तो फ़र्क रहता है कि किसी एरिया के अंदर जैसे वो शहर में रहता है तो लड़कियाँ मतलब लड़के लड़की ज़्यादा पढ़े लिखे रहते हैं और गाँव में थोड़े कम पढ़े लिखे रहते हैं, तो रीजन के हिसाब से भी लिटरेसी रेट अलग अलग रहता है, ये दिखता है हमको। दूसरा होता है birth rate and death rate का, तो ये भी हमको डिफरेंस में काफ़ी ज़्यादा दिखता है। और ख़ासकर देखोगे तो देखो बर्थ रेट जो है और डेथ रेट ये कहाँ पे कम ज़्यादा दिखता है। देखो अब कोई गांव एरिया है, ठीक है, तो वहाँ पर उतनी डॉक्टर की फैसिलिटी नहीं थी, उतनी दवाइयाँ नहीं रहती, जिसकी वजह से वहाँ पर डेथ रेट काफ़ी ज़्यादा रहता है, लोग मतलब जल्दी मर बहुत जल्दी जाते हैं। जैसे बिहार एरिया है तो वहाँ पर बिहार में जो है उतना ज़्यादा फैसिलिटी नहीं है, अभी भी पूरा देखो बिहार गाँव जैसा रहता है, जिसके वजह से वहाँ पर डेथ रेट काफ़ी ज़्यादा है। और वहीं पे अगर मान लो मुंबई है तो अब मुंबई में देखोगे तो वहाँ पर डेथ रेट जो है बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि वहाँ पर देखो सारी फैसिलिटी है, वहाँ पर अच्छे अच्छे हॉस्पिटल है, तो लोग अगर थोड़ा भी बीमार पड़ेंगे तो तुरंत पहुँच जाएंगे हॉस्पिटल में, ठीक है। तो इसलिए किसी किसी एरिया में उनकी डेवलपमेंट, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से किसी रीजन के अंदर डेथ रेट जो होता है वो ज़्यादा होता है और बर्थ रेट कम होता है, तो किसी रीजन में उसका उल्टा होता है, ठीक है। तो इसका भी हमें डिफरेंस दिखता है कि किसी एरिया के अंदर बर्थ रेट डेथ रेट जो है वो कम रहता है, तो किसी एरिया में वो ज़्यादा रहता है, ठीक है। बर्थ रेट का मतलब क्या कि आप कितना मतलब हर एक घंटे में या फिर हर एक साल में कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं और कितने बच्चे मर जा रहे हैं, डेथ रेट, ठीक है। तो इसको बर्थ रेट डेथ रेट बोलते हैं। उसके बाद तीसरा जो होता है वो होता है अर्बनाइजेशन का, यानी अलग अलग रीजन के अंदर हमको अलग अलग तरीके से अर्बनाइजेशन भी दिखती है। मतलब क्या, अब जैसे बिहार है तो वहाँ पर देखोगे तो उतना शहरीला इलाका नहीं है, वहाँ पर कुछ ही इलाके हैं जहाँ पर शहर है, ठीक है। लेकिन वहीं पर महाराष्ट्र में देखो तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा शहरीला इलाका है। गोवा में जाओ वहाँ पर भी आपको काफ़ी शहरीला इलाका दिखेगा। और क्योंकि देखो गोवा में देखोगे तो वहाँ पर देखो ज़्यादातर जो एरिया वो अर्बनाइजेड ही है, मतलब ज़्यादातर शहर का ही इलाका है गोवा के अंदर। तो वैसे गुजरात में भी जाओगे तो मतलब काफ़ी कुछ एरिया में रहता है जहाँ पर अर्बनाइजेशन बहुत ज़्यादा रहती है, तो कुछ ऐसे रीजन रहते हैं जहाँ पर अर्बनाइजेशन रहती नहीं है, शहरीला इलाका रहता ही नहीं है, तो इसका भी हमको डिफरेंस दिखता है। उसके बाद होता है पॉवर्टी का, यानी गरीबी का, यानी अलग अलग रीजन के हिसाब से भी हमको गरीबी दिखती है। जैसे बिहार, उड़ीसा, ये सारे जो स्टेट्स है यहाँ पर आपको दिखेगा लोग बहुत ज़्यादा गरीब है। वहीं पे अगर आप नीचे चले जाते हो केरला या फिर बाकी के जो स्टेट्स है पंजाब, तो यहाँ पर देखोगे तो लोग जो है उतने ज़्यादा गरीब नहीं है, मतलब ठीक ठाक पैसे रहते हैं। जैसे पंजाबी लोग रहते हैं तो उनके पास काफ़ी पैसे रहते हैं कि गुरुद्वारे में उन लोग खाना खिला देते हैं। तो देखोगे तो मतलब कुछ रीजन रहते हैं जहाँ पर लोग ज़्यादा गरीब रहते हैं, तो कुछ रीजन रहते हैं जहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा कम गरीब रहते हैं। अब रीज़न सिंपल रहता है कि देखो अब बिहारी है तो वहाँ पर क्योंकि देखो गाँव इलाका है, वहाँ पर लोग पढ़े लिखे नहीं है, लिटरेसी रेट कम है, मतलब देखो वो एक प्रॉब्लम की वजह से ही बाकी के प्रॉब्लम्स आते हैं, क्योंकि वहाँ पर लिटरेसी रेट कम है जिसकी वजह से लोगों को काम नहीं मिलता, काम नहीं मिलता इसकी वजह से लोग गरीब होते हैं, ठीक है। वहाँ पर उतनी अर्बनाइजेशन नहीं है, शहर नहीं है, जिसकी वजह से लोगों को वहाँ पर अच्छी अच्छी फैक्ट्री के अंदर या फिर कंपनी के अंदर काम नहीं मिल पाता है, तो लोगों के पास पैसे कम होते हैं और वो गरीब होते हैं।
और ज़्यादातर खेती करते हैं तो खेती में उतनी ज़्यादा कमाई हो नहीं पाती है, जिसकी वजह से लोग गरीब हो जाते हैं। और वहीं पे शहरीला इलाका रहता है महाराष्ट्र ऐसे एरिया में, तो यहाँ पर फैक्ट्री काफ़ी बनी रहती है, अर्बनाइजेड एरिया रहता है, लिटरेसी रेट ज़्यादा रहता है, इसकी वजह से लोग कमा पाते हैं और अमीर काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक पैसा रहता है लोगों के पास, ठीक है। तो पॉवर्टी रेट भी अलग अलग जगह पर अलग अलग रहता है, तो ये इसका डिफरेंस दिखता है। उसके बाद देखो पांचवा जो वेरिएशन दिखता है वो होता है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का। मतलब कुछ कुछ एरिया रहते हैं जहाँ पर हमको दिखता है कि काफ़ी अच्छे रोड बने, डैम बनी, और कुछ एरिया दिखता है जहाँ पर बिजली भी ढंग से नहीं आई है। जैसे बिहार में हम देखो, मैं एग्जांपल बिहार का इसलिए दे रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए, आप कनेक्ट कर पाओ। देखो बिहार जैसे या फिर कोई भी गांव एरिया ले लो तो वहाँ पर उतना ज़्यादा अच्छे से रोड नहीं बने रहते जब भी, क्योंकि देखोगे तो वो भी इंडिया का ही पार्ट है, बट वहाँ पर उतने अच्छे रोड नहीं बने रहते। लेकिन अगर मुंबई में जाओगे तो वहाँ पर मेट्रो जो है वो बन चुकी है। तो किसी एरिया में ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है तो किसी में कम होता है, तो इसका भी हमें डिफरेंस दिखता है। उसके बाद छठवां जो डिफरेंस दिखता है वो होता है लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि किसी किसी एरिया में दिखता है कि लोग जो होते हैं जिनके पास काफ़ी ज़्यादा काम धंधा है, मतलब अनएम्प्लॉयड कम बहुत ज़्यादा है, मतलब उनके पास काम धंधा है, सब एम्प्लॉयड लोग ज़्यादा है किसी एरिया में दिखता है। और किसी में दिखता है कि लोगों के पास काम ही नहीं है, लोग काम ढूंढ रहे मिल ही नहीं रहे, सब डिग्री लिए हुए हैं, मास्टर की डिग्री लिए, फिर भी उनको काम नहीं मिल पा रहा है। तो ये भी अलग अलग जगह पे अलग अलग दिखता है। ये जैसे बिहार के अंदर है तो वहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट रेट देखोगे तो उतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है। बेसिकली उतना ज़्यादा इसलिए नहीं है क्योंकि लोग खेती बाड़ी कर लेते हैं, खेती उनका काम बन जाता है। लेकिन अगर महाराष्ट्र के अंदर देखो तो काफ़ी ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, क्योंकि यहाँ पर लोग जो है वो खेती बाड़ी उतना करते नहीं है, सब काम के ऊपर ही निर्भर है। तो किसी को काम मिलता है, किसी को काम नहीं मिलता, जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है, लेवल जो है इसका काफ़ी ज़्यादा हाई है, किसी एरिया में, किसी एरिया में कम है, ठीक है। उसके बाद सातवां जो बेसिकली वेरिएशन दिखता है वो होता है इंडस्ट्रियलाइजेशन का। यानी देखो अब जैसे कोई भी कंपनी वाले रहते हैं तो देखोगे कुछ कुछ रहते हैं एरिया जहाँ पर देखो दुनिया जहान की जितनी भी कंपनियाँ रहती है वो वहीं पे रहती है। जैसे दिल्ली मुंबई देखोगे तो यहाँ पर बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियाँ, मैकडोनल्ड जितने भी मतलब बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं वो इतने ही एरिया में है, और बिहार के किसी गाँव में क्यों नहीं है ये एरिया। तो देखोगे तो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है मतलब बड़ी बड़ी जो इंडस्ट्री होती है वो कुछ एरिया में रहती है और बाकी एरिया में उतना इंटरेस्ट नहीं दिखाती है। तो इसके वजह से भी ये भी एक रीजनल वेरिएशन दिखता है कि किसी एरिया के अंदर उनका ज़्यादा इंटरेस्ट होता है तो किसी में कम रहता है, तो इसकी वजह से इंडस्ट्रियलाइजेशन भी किसी एरिया में ज़्यादा रहता है, किसी जगह पे कम रहता है। तो इसका भी हमें डिफरेंस दिखता है कि एक एरिया में दिखता है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर अलग अलग बड़ी बड़ी कंपनी खुल रही है और दूसरे दिखता है कि यहाँ पर एक भी कंपनी आ ही नहीं रही है, ठीक है। उसके बाद आठवां जो वेरिएशन दिखता है वो होता है इनकम इनइक्वालिटी का। यानी कि देखो इनकम इनइक्वालिटी का मतलब बेसिकली इसका मतलब ये होता है, जैसे अगर आपको एग्जांपल देता हूँ, देखो बिहार के अंदर एक नॉर्मल मजदूर जो होता है वो बेसिकली मान लो कोई मिस्त्री हो गया या फिर कोई मजदूर हो गया, तो उसकी जो इनकम रहती है, मान लो दिन भर अगर मेहनत करता है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ रुपया मिलेगा, ठीक है, अगर बहुत बड़ा मिस्त्री मतलब मिस्त्री रहेगा तो। और अगर लेबर रहता है तो तीन सौ रुपया मिलेगा, ठीक है, ढाई सौ से लेकर तीन सौ तक मिलता है, दो सौ के आसपास। अब इतनी कम इनकम है। वहीं पे अगर मुंबई में देखोगे तो यहाँ पर एक नॉर्मल लेबर जो रहता है वो एक हज़ार तक ले लेता है ज़्यादा से ज़्यादा, बट कम रहता है तो ज़्यादा से ज़्यादा छः सौ सात सौ तक आ जाता है, ठीक है, मतलब मिनिमम रहता है सात सौ ले ही लेता है लेबर एक रहता है जो लेबर रहता है, ठीक है, हेल्पर जो होता है। और जो मिस्त्री उन लोग रहते हैं तो उन लोग हज़ार पंद्रह सौ मतलब बहुत कम वाले रहेंगे तब उतना ले लेते हैं, सस्ते वाले।
तो देखो इनकम की काफ़ी ज़्यादा इनइक्वालिटी है कि बिहार के अंदर वही मजदूर जो है वो तीन सौ रुपये में काम कर रहा है और महाराष्ट्र के अंदर वो वही मजदूर सात सौ रुपये में काम कर रहा है। तो इनकम की इनइक्वालिटी दिखती है रीजन के हिसाब से अलग अलग जगह पे। अब बेसिकली का रीज़न ये रहता है कि देखो वहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा है जिनके पास कुछ काम धंधा नहीं है। बिहार के अंदर देखोगे तो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, सेकंड नंबर पे आता है, जिसकी वजह से वहाँ पर देखोगे तो मतलब लोग बहुत ज़्यादा है, ऐसे लोग जो काम कर सकते हैं, मैन फोर्स बहुत ज़्यादा है, जिसके लिए वजह से वहाँ पर जो है वो लेबर की कॉस्ट बहुत कम पड़ती है। अगर देखो पूरी दुनिया का जो सबसे सस्ता जो मजदूर है वो बिहार में ही मिलता है, ठीक है। बिहार के अंदर सब दुनिया का सबसे सस्ता मजदूर मिलता है, तो कहीं से भी मजदूर चाहिए रहेगा तो बिहार से ही मंगवाना। उसके बाद देखो नौवा जो बेसिकली हमको डिफरेंस दिखता है, वेरिएशन दिखता है, वो होता है जेंडर रेशो का, कि मतलब किसी एरिया के अंदर दिखता है जेंडर रेशो बहुत ज़्यादा है, किसी में कम दिखता है। जैसे केरला के अंदर देखोगे तो जेंडर रेशो बहुत ज़्यादा है कि मतलब लड़कियां ज़्यादा है लड़के कम है, एक हज़ार लड़के पे लड़कियां ज़्यादा है। और किसी जगह पे देखिएगा जेंडर रेशो बहुत ज़्यादा बेकार है, कि मतलब जैसे हरियाणा है तो वहाँ पर एक हज़ार लड़के के ऊपर कुछ मतलब आठ सौ है, दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के हिसाब से बता रहा हूँ। तो जेंडर रेशो कुछ एरिया में बहुत कम रहता है तो कुछ एरिया में बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। कम बता रहा हूँ, मतलब कम का मतलब यहाँ पर क्या है कि एक हज़ार लड़के पे बहुत ज़्यादा कम लड़कियाँ रहती है, ठीक है, कि जेंडर रेशो इनइक्वल काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो जेंडर की मतलब ये भी इनइक्वालिटी इसके भी दिखती है कि किसी रीजन के अंदर बहुत सारा जेंडर रेशो जो हाई रहता है तो किसी में कम रहता है, ठीक है। तो उसके बाद देखो दसवां और लास्ट जो रीजनल वेरिएशन दिखता है हमको वो होता है लाइफ एक्सपेक्टेंसी का। इसका मतलब होता है कोई भी आदमी जो होता है, एक नॉर्मल आदमी, वो कितना जीता है अपनी ज़िंदगी के अंदर, ठीक है। तो अगर इसका बात करो तो देखो अगर साइंस के हिसाब से देखो तो लड़कियां जो होती है वो लड़कों से ज़्यादा जीती है। मतलब अगर मान लो लड़का जो है वो अस्सी साल जी रहा है तो लड़की को मिनिमम नब्बे साल तक जीना चाहिए, ठीक है, मतलब लड़कों से ज़्यादा जीते हैं लड़कियाँ। बट अगर आप नॉर्थ में जाते हो यानी ऊपर वाले इंडिया में जाते हो तो वहाँ पर आपको दिखेगा लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो है लड़कियों का कम है लड़कों से, यानी अगर लड़का मान लो अस्सी साल जी रहा है तो लड़कियाँ सत्तर साल ही जीती है। और वहीं पे अगर आप साउथ में चले जाते हो, नीचे वाले इंडिया में चले जाते हो, तो वहाँ पर आपको दिखेगा लड़कियों की लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो है वो ज़्यादा है, यानी लड़का अगर अस्सी साल जी रहा है तो लड़कियाँ नब्बे साल जीती है। तो ऐसे रीजन के हिसाब से देखो तो कुछ जगह पे मतलब लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो है औरतों का या फिर आदमियों का वो अलग अलग रहता है, किसी पे ज़्यादा रहता है तो कहीं पे कम रहता है। किसी एरिया में लड़कियां या फिर लड़के जो होते हैं वो जल्दी मर जाते हैं, तो किसी एरिया में लड़का लड़की जो है वो होते हैं वो काफ़ी लंबी उम्र जी लेते हैं, ठीक है। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो होता है वो भी ऊपर नीचे होता है, basically climate condition, food habit, वो सारी चीज़ों की वजह से हो जाता है, ठीक है। उसके बाद देखो ये मैं भी आपको ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट समझ आ गया और जितने भी रीजनल वेरिएशन, ठीक है। तो ये सारे कुछ रीजनल वेरिएशन दिखते हैं हमको कंट्री के अंदर, कि मतलब अलग अलग रीजन के हिसाब से भी देखोगे तो अलग अलग जगह पे हमें अलग अलग चीज़ें दिखती है, वेरिएशन देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये दस वेरिएशन दिखते हैं।